नमस्कार, मैं गौरव आप सभी का आपके अपने चैनल जी गुरुकुल में स्वागत करता हूं। और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं class tenth chemistry chapter one, that is chemical reaction and equation. ठीक है, यानी आज की क्लास में हम लोग chemical reaction and equation cover करने वाले हैं। ठीक है, अच्छा, लेकिन चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम लोग कुछ बेसिक चीजों के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, जैसे जैसे कि भैया केमिस्ट्री क्या होता है, ठीक है, केमिस्ट्री किस वर्ड से आया हुआ है, ठीक है, केमिस्ट्री के कितने ब्रांचेज होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग कुछ बेसिक चीजों के बारे में डिस्कस करेंगे, फिर हम लोग आगे प्रोसीड करेंगे। ठीक है, देखिए सबसे पहले बात आती है कि भैया केमिस्ट्री क्या होता है। ठीक है, केमिस्ट्री से भी पहले, ठीक है, केमिस्ट्री से भी पहले, ठीक है, हमको जानना होगा कि भाई साइंस क्या होता है। ठीक है, केमिस्ट्री से भी पहले हमको जानना होगा कि भैया साइंस क्या होता है। ठीक है, तो देखिए साइंस जो है, ठीक है, ये जो साइंस है, साइंस साइंसिया वर्ड से आया हुआ है। याद रखिएगा साइंस जो है ये साइंसिया वर्ड से आया हुआ है। ठीक है, अच्छा, साइंसिया का मतलब क्या होता है? टू नो। याद रखिएगा साइंसिया का मतलब क्या होता है? टू नो, यानी जानना। ठीक है, अगर कुछ भी आप जानते हो या जानने की कोशिश करते हो, ठीक है, यानी to know about anything in a systematic way, ठीक है, किसी चीज के बारे में सिस्टमेटिक वे से जानना ही क्या होता है? साइंस होता है। ठीक है, फिर से टू नो अबाउट एनीथिंग, ठीक है, कुछ भी कुछ भी, ठीक है, to know about anything in a systematic way it's called what? It's called science. एकदम क्लियर हो गया ना साइंस क्या होता है। ठीक है, और साइंसिया कौन सा वर्ड है? तो याद रखिएगा साइंसिया जो है एक लैटिन वर्ड है। ठीक है, लैटिन वर्ड है। ठीक है, अच्छा, ये तो हो गई बात साइंस की। ठीक है ना, अब देखिए साइंस के बहुत सारे ब्रांचेज होते हैं। ठीक है, साइंस के बहुत सारे ब्रांचेज होते हैं। ठीक है, लेकिन हमने क्लास टेंथ में केवल दो ब्रांचेज के बारे में ही डिस्कस करना है। ठीक है, पहला ब्रांच कौन सा है? तो फिजिकल साइंस। ठीक है, पहला कौन सा ब्रांच है? तो फिजिकल साइंस। ठीक है ना, अच्छा, दूसरा कौन सा ब्रांच है? तो दूसरा ब्रांच हमारा है लाइफ साइंस। याद रखिएगा दूसरा कौन सा ब्रांच हमारा है? तो दूसरा ब्रांच हमारा है लाइफ साइंस। ठीक है, तो हमने हमने केवल दो ब्रांच के बारे में ही क्या करना है, डिस्कस करना है। ठीक है, पहला कौन सा है? फिर से पहला कौन सा है? तो याद रखिएगा पहला है आपका फिजिकल साइंस। ठीक है, पहला कौन सा है? Physical science. दूसरा कौन सा है? तो दूसरा है लाइफ साइंस। एकदम क्लियर हो गया। अब देखिए फिजिकल साइंस में, ठीक है, फिजिकल साइंस में दो ब्रांचेज आते हैं। ठीक है, कौन कौन सा आता है? एक आता है फिजिक्स, ठीक है, एक क्या आता है आपका फिजिक्स, दूसरा आता है आपका केमिस्ट्री। याद रखिएगा पहला क्या आता है फिजिक्स, दूसरा आता है आपका केमिस्ट्री। और लोग के ना, अच्छा, फिजिक्स हमने ऑलरेडी करा रखा है आपको। ठीक है, फिजिक्स हमने यानी क्लास टेंथ का फिजिक्स हमने ऑलरेडी आपको करा रखा है। ठीक है, तो हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं आज के क्लास में? तो आज के क्लास में हम लोग केमिस्ट्री डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, लेकिन केमिस्ट्री डिस्कस करने से पहले थोड़ा देख लेते हैं कि लाइफ साइंस जो है, ठीक है, क्योंकि हमने फिजिक्स डिस्कस कर रखा है, हम लोग केमिस्ट्री डिस्कस कर रहे हैं अभी, ठीक है। और केमिस्ट्री के बाद हम लोग लाइफ साइंस डिस्कस करेंगे। लाइफ साइंस यानी व्हाट, यानी आपका बॉटनी, ठीक है, बॉटनी और जूलॉजी, ठीक है, बॉटनी और क्या चीज, जूलॉजी, ठीक है। तो सबसे पहले जान लीजिए क्या भैया कि साइंस क्या होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा साइंस जो है साइंसिया वर्ड से आया हुआ है, और साइंसिया का मतलब क्या होता है, तो टू नो, ठीक है, टू नो, जानना। कुछ भी जानते हो अगर आप या जानने की इच्छा रखते हो तो वो क्या है, साइंस है, ठीक है। किस तरह का वर्ड है, तो लैटिन वर्ड है, ठीक है। साइंस किस तरह का वर्ड है, लैटिन वर्ड है। तो डेफिनेशन याद रखिएगा, टू नो अबाउट एनीथिंग, किसी चीज के बारे में सिस्टमेटिक वे से जानना ही क्या होता है, साइंस होता है। बहुत सारे ब्रांचेज होते हैं, लेकिन हमने केवल फिजिकल साइंस और हमने केवल लाइफ साइंस के बारे में ही क्या करना है, डिस्कस करना है। फिजिकल साइंस में भी हमने केवल केमिस्ट्री के बारे में ही डिस्कस करना है, क्योंकि फिजिक्स हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है, ठीक है। और केमिस्ट्री के बाद हम लोग लाइफ साइंस डिस्कस करेंगे, जिसमें हम लोग बॉटनी डिस्कस करेंगे और जूलॉजी डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए अब आते हैं केमिस्ट्री पर, ठीक है। अब किस पर आते हैं, अब आते हैं कि भैया केमिस्ट्री, ठीक है। अच्छा अब देखिए केमिस्ट्री, ठीक है, लेकिन केमिस्ट्री से भी पहले थोड़ा जान लेते हैं कि केमिस्ट्री जो है, ठीक है, इसका ओरिजिन क्या है। ये जो वर्ड केमिस्ट्री है, ठीक है, ये जो वर्ड केमिस्ट्री है इसका ओरिजिन क्या है, यानी ये जो वर्ड है आपका, ठीक है, कौन सा वर्ड, केमिस्ट्री जो वर्ड है, ये वर्ड किस कहां से आया, ठीक है, किससे आया नहीं, कहां से आया, ठीक है। तो देखिए केमिस्ट्री जो है, ठीक है, केमिस्ट्री जो है, ठीक है, अल्केमी वर्ड से आया हुआ है, ठीक है। केमिस्ट्री जो है अल्केमी वर्ड से आया हुआ है, ठीक है, अल्कीमिया वर्ड से आया हुआ है। आ रही बात समझ में, अल्केमी, अल्कीमिया, केमी वर्ड से आया हुआ है, ठीक है, यूनिया वर्ड से आया हुआ है, ठीक है। तो बहुत सारे, ठीक है, बहुत सारे आपको वर्ड्स मिल जाएंगे, यानी जो ओरिजिन है, यानी ये जो केमिस्ट्री वर्ड है आपका, इसका जो ओरिजिन है, ठीक है, बहुत सारे हैं, ठीक है। मतलब एग्जैक्ट क्या है, यानी इसका जो एग्जैक्ट एटिमोलॉजी क्या है, समझिएगा ध्यान से, इसका जो एग्जैक्ट एटिमोलॉजी है कि भैया एग्जैक्टली ये किस नाम से आया हुआ है, ये अभी तक अननोन है, ठीक है। एटिमोलॉजी is yet unknown, याद रखिएगा। केमिस्ट्री जो है, देखिए अदर अदर आप बुक्स पढ़ोगे, ठीक है, तो आपको अलग अलग नाम मिलेंगे। कहीं आपको अल्केमिया मिल जाएगा, कहीं अल्केमी मिल जाएगा, कहीं आपको यूनिया मिल जाएगा, कहीं केमिया मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको डिफरेंट डिफरेंट, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट आपको मिल जाएंगे क्या चीज, ओरिजिन। ओरिजिन किसके, ओरिजिन ऑफ वर्ड, ठीक है। लेकिन एग्जैक्ट एटिमोलॉजी क्या है कि भैया एग्जैक्ट किस वर्ड से आया हुआ है, ठीक है, एग्जैक्ट किस वर्ड से आया हुआ है ये अभी तक अननोन है, ठीक है। आप डिफरेंट डिफरेंट डिक्शनरीज पढ़ोगे, ठीक है, तो डिफरेंट डिफरेंट आपको सोर्स मिलेंगे, ठीक है। आपको एक सिंपल सा तरीका याद रखना है क्या भैया, कि जो एग्जैक्ट एटिमोलॉजी है, एग्जैक्ट एटिमोलॉजी यानी एग्जैक्ट ये किस वर्ड से आया हुआ है, ये अभी तक क्या है, अननोन है, ठीक है, पता नहीं है। चलिए ये होगी बात।
कि भैया किस वर्ड से आया हुआ है, ठीक है। तो आप बोल सकते हो कि भैया अल्केमिया है, अल्कीमी है, यूनिया है, केमिया है, ठीक है, ये बहुत सारे वर्ड्स कहे जाते हैं, ठीक है, लेकिन एग्जैक्ट किस वर्ड से आया हुआ है ये अभी तक पता नहीं है। ये तो हो गई बात, ठीक है। अच्छा, अब बात आती है कि भैया केमिस्ट्री क्या होता है, है ना। सेकेंड पॉइंट आता है, फर्स्ट पॉइंट तो हमने डिस्कस कर लिया, ठीक है। अब सेकेंड पॉइंट आता है कि भैया केमिस्ट्री क्या होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हमने आपको बहुत सारे वर्ड्स बताए भैया, अल्केमी, अल्कीमिया, केमिया, यूनिया, ठीक है। सबका अगर कॉमन मतलब देखोगे, ठीक है, सबका अगर कॉमन मतलब देखोगे, कॉमन मीनिंग देखोगे, तो सबका एक कॉमन मीनिंग है, that is cast together. समझिएगा ध्यान से क्या मीनिंग है इनका, तो कास्ट टुगेदर यानी इकट्ठा करना, ठीक है। तो सिंपल तरीके से अगर कहा जाए, ठीक है, सिंपल तरीके से कहा जाए कि केमिस्ट्री क्या होता है, ठीक है, तो हम लोग बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं भैया कि केमिस्ट्री जो है, ठीक है, केमिस्ट्री जो है किसका ब्रांच है कि भैया chemistry is the branch of physical science, पहला पॉइंट, ठीक है, chemistry is the branch of physical science, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने आपको बताया कि साइंस के, ठीक है, साइंस के बहुत सारे ब्रांचेज होते हैं, लेकिन हमने केवल दो ब्रांचेज के बारे में ही डिस्कस करना है, फिजिकल साइंस और लाइफ साइंस, ठीक है। अच्छा, केमिस्ट्री देखिए किसका ब्रांच है, तो फिजिकल साइंस का ब्रांच है, ठीक है। केमिस्ट्री किसका ब्रांच है, तो फिजिकल साइंस का ब्रांच है, ठीक है। तो पहला पॉइंट कि भाई केमिस्ट्री क्या होता है, तो chemistry is the branch of physical science, ठीक है। अच्छा, इन विच, ठीक है, in which we deals with, ठीक है, जिसमें हम लोग, ठीक है, किसके बारे में डील करते हैं, तो in which we deals with. अब देखिए किसके बारे में डील करते हैं, ठीक है, केमिस्ट्री तो ठीक है कि भैया फिजिकल साइंस का ब्रांच है, ठीक है, यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब देखिए, लेकिन केमिस्ट्री में हम लोग किस चीज के बारे में डील करते हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा केमिस्ट्री में हम लोग डील करते हैं कंपोजिशन के बारे में, ठीक है, कंपोजिशन के बारे में, ठीक है। लेकिन किसका कंपोजिशन, तो भैया मैटर का कंपोजिशन, ठीक है, किसका कंपोजिशन, तो मैटर का कंपोजिशन, ठीक है, कि भाई मैटर जो है वो किस चीज से बना हुआ है, ठीक है। अच्छा, मान लीजिए कि मैटर बन गया तो उसकी प्रॉपर्टीज क्या क्या है, ठीक है। मैटर मान लीजिए कि बन गया, किस चीज से बनता है वो हमको पता चल गया, ठीक है, लेकिन बनने के बाद उसकी प्रॉपर्टी क्या है, ठीक है। यानी हम लोग केमिस्ट्री में क्या किसके बारे में डील करते हैं, तो केमिस्ट्री में हम लोग डील करते हैं composition of matter, properties of matter, ठीक है, इंट्रैक्शन ऑफ मैटर की जो मैटर होता है वो किस प्रकार से इंटरेक्ट करता है, ठीक है। तो फिर से केमिस्ट्री क्या होता है, है ना, तो बोल सकते हैं हम लोग कि भाई chemistry is the branch of physical science in which we deals with, है ना, in which we deals with composition, properties, interaction, behaviour, है ना, बिहेवियर। अच्छा, किसका बिहेवियर, बिहेवियर ऑफ मैटर, ठीक है, बिहेवियर ऑफ क्या चीज, मैटर। तो हम लोग सिंपल तरीके से बोल सकते हैं कि भाई केमिस्ट्री में हम लोग मेनली, ठीक है, मेनली मैटर के बारे में ही डिस्कस करते हैं। याद रखिएगा केमिस्ट्री में हम लोग क्या करते हैं, मेनली किसके बारे में डिस्कस करते हैं, तो मैटर के बारे में ही क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं। एकदम क्लियर हो गया ना। अच्छा, अब मैटर में क्या डिस्कस करेंगे, है ना, मैटर में क्या डिस्कस करेंगे, तो मैटर में हम लोग डिस्कस करेंगे भैया मैटर किसी से बना हुआ है, यानी मैटर का कंपोजिशन क्या है, ठीक है, बन गया तो उसकी प्रॉपर्टीज क्या है, मैटर किस प्रकार से इंटरेक्ट करता है, मैटर का बिहेवियर क्या है, ठीक है। तो हम लोग कंप्लीट जो है ना मैटर के बारे में क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं, डील करते हैं, ठीक है। कहाँ डील करते हैं, तो भैया केमिस्ट्री में डील करते हैं। एकदम क्लियर हो गया ना। अच्छा, इसके साथ साथ ठीक है, यानी हम लोग कंपोजिशन के बारे में, प्रॉपर्टीज के बारे में, इंटरेक्शन बिहेवियर के बारे में तो डील करते ही हैं, ठीक है, लेकिन इसके साथ साथ, ठीक है, इसके साथ साथ ये जो मैटर्स होते हैं, ठीक है, ये जो मैटर्स होते हैं इनमें चेंजेज होते हैं, ठीक है, तो इनके साथ साथ हम लोग चेंजेस के बारे में भी डील करते हैं, ठीक है। इनके साथ साथ हम लोग किसके बारे में डील करते हैं, चेंजेस के बारे में क्या करते हैं, डील करते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा केमिस्ट्री क्या होता है, तो हम लोग सिंपल तरीके से डिफाइन कर सकते हैं क्या भैया, तो chemistry is a branch of physical science, ठीक है, which mainly deals with composition, properties, interaction, behaviour, ठीक है, किसका किसका भैया, तो मैटर का, ठीक है, किसका, तो भैया मैटर का, and also the changes under which they go, ठीक है, और मैटर में जो चेंजेज होते हैं, ठीक है, मैटर में जो चेंजेज होते हैं हम लोग इनके बारे में भी क्या करते हैं, डील करते हैं। और कहाँ डील करते हैं, तो केमिस्ट्री में डील करते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है आपको यहां तक तो अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा, ठीक है। सबसे पहले हमने आपको क्या बताया, साइंस क्या होता है, फिर हमने आपको बताया कि भाई साइंस के बहुत सारे ब्रांचेज होते हैं, लेकिन हम लोग केवल दो ब्रांचेज के बारे में ही डिस्कस करेंगे। कौन कौन सा, तो एक फिजिकल साइंस, दूसरा लाइफ साइंस, ठीक है। और हमने आपको बताया कि भैया हमने केवल फिजिकल साइंस ही पढ़ना है, फिर हम लोग लाइफ साइंस पर फोकस करेंगे, ठीक है। और फिर यहाँ पे हमने आपको बताया कि भैया केमिस्ट्री जो है बहुत सारे वर्ड से, ऐसा माना जाता है कि भाई बहुत सारे वर्ड से आया हुआ है, लेकिन एग्जैक्ट एटिमोलॉजी क्या है वो अभी तक अननोन है, ठीक है। फिर हमने डिफाइन किया केमिस्ट्री को कि भाई केमिस्ट्री क्या होता है, तो एक सिंपल तरीके से आप डिफाइन कर सकते हो कि भैया स्टडी ऑफ मैटर, एक सिंपल तरीके से आप डिफाइन कर सकते हो स्टडी ऑफ what, matter, ठीक है। और यहाँ पे हमने आपको बताया डिटेल में कि भाई केमिस्ट्री क्या होता है, तो chemistry is the branch of physical science which mainly deals with composition, properties, interaction, behaviour of किसका, मैटर, ठीक है, and also the and also the changes under which they go, और उनमें जो चेंजेस होते हैं हम लोग उनके बारे में क्या करते हैं, डील करते हैं, ठीक है। ये तो बात हुई किसकी, किसकी बात हो गई, केमिस्ट्री की बात हो गई, ठीक है। अब थोड़ा, ठीक है, अब थोड़ा देख लेते हैं कि एग्जैक्टली कौन सा वर्ड है, ठीक है। यहाँ पे तो बहुत सारे वर्ड्स हमने यहाँ पे लिख लिए, ठीक है, लेकिन यूजुअल कॉमन वर्ड कौन सा मिलता है आपको, ठीक है। तो यूजुअल जो कॉमन वर्ड मिलता है वो आपको मिलता है अल्कीमिया। याद रखिएगा यूजुअल जो कॉमन वर्ड मिलता है, ठीक है, वो कौन सा वर्ड आपको हर एक बुक में हर एक डिक्शनरी में ये कॉमन वर्ड आपको मिल जाएगा, ठीक है, that is अल्कीमिया, ठीक है, that is what अल्कीमिया, यानी ये जो वर्ड है आपका, ठीक है, ये जो वर्ड है यहाँ पे, ये वर्ड जो है आपको ये कॉमन, यानी हर एक डिक्शनरी में, हर एक आप कोई भी अच्छी बुक्स पढ़ोगे तो उनमें ये आपको कॉमन मिलेगा वर्ड, that is अल्कीमिया, ठीक है ना। एग्जैक्ट क्या है पता नहीं है, लेकिन ये कॉमन है, ठीक है, ये कॉमन है। अच्छा, अल्कीमिया, अब अल्कीमिया किस तरह का वर्ड है, तो याद रखिएगा अल्कीमिया जो है ये अरेबिक वर्ड है। हर एक बात को जानिएगा, हर एक वर्ड को समझिएगा, ठीक है। जहां कुछ भी अगर आपको समस्या हो, कहीं भी अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप हमको बताइएगा, हम आपका प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट रिजॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, लेकिन यूजुअल को यूजुअल वर्ड कौन सा माना जाता है, तो अल्कीमिया को माना जाता है, ठीक है। अल्कीमिया का मतलब क्या होता है, तो द अल्कीमिया का मतलब होता है, ठीक है, the art of transformation. याद रखिएगा अल्कीमिया का मतलब क्या होता है, the art of transformation. और अल्कीमिया किस तरह का वर्ड है, अल्कीमिया जो है किस तरह का वर्ड है, तो ये एक अरेबिक वर्ड है। और आपको पता है अगर आप वर्ल्ड मैप देखना जानते हो तो यहाँ पे आपको अरब पड़ेगा, है ना, यहाँ पे आपको अरब पड़ेगा। ये वर्ल्ड मैप का एक छोटा सा टुकड़ा है, यहाँ पे आपको अरब, ठीक है, अरब कंट्री यहाँ पे आपको मिलेगा, ठीक है। तो याद रखिएगा अल्कीमिया, ठीक है, अगर आपसे पूछा जाता है तो आप बताइएगा कि भैया एग्जैक्ट एटिमोलॉजी तो नहीं पता है, ठीक है, लेकिन यूजुअल जो वर्ड माना जाता है वो होता है अल्कीमिया। और अल्कीमिया जो है एक अरेबिक वर्ड है, ठीक है, अरेबिक वर्ड है, और इसका मतलब जो होता है आर्ट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। चलिए यहां तक तो हो गई बात, ठीक है। केमिस्ट्री क्या होता है, किस वर्ड से आया हुआ है, ठीक है, ये दोनों पॉइंट्स हमने डिस्कस कर लिए। अब बारी किसकी आती है, अब बारी आती है भैया ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री की, है ना। अब किसकी बारी आती है, अब बारी आती है ब्रांच ऑफ किसकी, केमिस्ट्री की, ठीक है। अब देखिए ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री का मतलब क्या, ठीक है, ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री का मतलब क्या, जैसे अगर आपने ध्यान दिया होगा तो हमने आपको फिजिक्स में जब बता रहा बताए थे हम फिजिक्स में, तो हमने फिजिक्स में आपको बहुत सारे ब्रांचेस के बारे में बताया था, ठीक है। फिजिक्स में हमने आपको बहुत सारे ब्रांचेस के बारे में बताया था, ठीक है, क्योंकि टेंथ में हमने कौन कौन सा ब्रांच पढ़ना है फिजिक्स में, ऑप्टिक्स पढ़ना है, इलेक्ट्रोस्टैट पढ़ना है, मैग्नेटिज्म पढ़ना है, ठीक है। तो हमने ये भी जानना जरूरी है कि भाई केमिस्ट्री में जो भी चैप्टर्स आपने पढ़ने हैं, ठीक है, I think total आपने केमिस्ट्री में टोटल पांच चैप्टर्स पढ़ने हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए कि आप जो भी चैप्टर पढ़ रहे हो वो किस ब्रांच का है, ठीक है, वो किस ब्रांच का है, ठीक है। तो देखिए ब्रांचेज भी बहुत सारे होते हैं, केमिस्ट्री के ब्रांचेज जो होते हैं वो बहुत सारे होते हैं, ठीक है, ठीक है, बहुत सारे ब्रांचेज होते हैं, लेकिन हम लोग केवल पांच ब्रांचेज के बारे में ही डिस्कस करेंगे, ठीक है। ब्रांचेज बहुत सारे होते हैं, ठीक है, लेकिन हम लोग जो है केवल पांच, ठीक है, कितने याद रखिएगा, केवल पांच ब्रांचेज के बारे में ही क्या करेंगे, डील करेंगे, डिस्कस करेंगे, ठीक है। अच्छा, पांच में भी पांच में भी आपको क्लास टेंथ में केवल तीन ब्रांचेज के बारे में ही डिस्कस करना है, याद रखिएगा। पांच तो ठीक है, पांच मेन ब्रांचेज हैं आपके, लेकिन आपको क्लास टेंथ में पांच में से केवल ओनली थ्री ब्रांचेज के बारे में ही क्या करना है, डील करना है, ठीक है ना। चलिए, तो सबसे पहले क्या कर लेते हैं, ये पांच ब्रांचेज देख लेते हैं, ठीक है। अच्छा, और कौन कौन से हमने पढ़ने हैं वो भी हम लोग पहले देख लेते हैं, ठीक है। उसके बाद उसके बाद ये जो एक्स्ट्रा ब्रांचेज हैं, ठीक है, ये जो एक्स्ट्रा ब्रांचेज हैं इनके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्या कर लेते हैं, सबसे पहले जान लेते हैं क्या भैया कि पांच ब्रांचेज यानी जो मेजर पांच ब्रांचेज हैं वो कौन कौन से हैं एंड हमने कौन कौन से पढ़ने हैं, ठीक है, हमने कौन कौन से पढ़ने हैं, ठीक है। तो ये एक सिंपल सा डेफिनेशन याद रखेगा हमेशा के लिए। केमिस्ट्री क्या होता है, chemistry is the study of composition, structure, properties, behaviour and the changes. बहुत इंपॉर्टेंट है चेंजेस, है ना। और ये जो चेंजेज है ना, ये जो आपका चैप्टर वन है, ठीक है, जो आपका चैप्टर वन है यानी chemical reaction and what equation, ये chapter one is all about changes of matter, ठीक है। ये जो चैप्टर वन है आपका, ये जो चैप्टर है आपका is all about what, changes of matter, ठीक है। तो केमिस्ट्री का डेफिनेशन याद रखिएगा, ठीक है ना, केमिस्ट्री का डेफिनेशन आपको याद रखना है, ठीक है। और कुछ बेसिक बातें, एडिशनल बातें यहाँ पे हम बताना चाहेंगे आपको, ठीक है। केमिस्ट्री को हम लोग क्या बोलते हैं, सेंट्रल साइंस बोलते हैं, याद रखिएगा। केमिस्ट्री जो है इसको हम लोग सेंट्रल साइंस भी बोलते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। केमिस्ट्री को क्या बोलते हैं, सेंट्रल साइंस बोलते हैं, ठीक है। ये तो डेफिनेशन हो गया, ठीक है। और इसका सिंपल सा डेफिनेशन क्या है, तो सबसे सिंपल सा डेफिनेशन याद रखिएगा, स्टडी ऑफ मैटर, एकदम सबसे सिंपल सा डेफिनेशन। मैटर के बारे में अगर आप पढ़ रहे हो तो समझ लो कि भैया वो क्या है, ठीक है। मैटर के बारे में अगर आप पढ़ रहे हो तो समझ लो कि वो क्या है, वो है आपका वोट, वो केमिस्ट्री है, ठीक है। अच्छा, अब देखिए ये भी बात क्यों मैटर के बारे में ही क्यों, तो ये भी देखिए, ये भी थोड़ा जान लीजिए। देखिए जो पूरा ब्रह्मांड हमारा है यानी जो पूरा यूनिवर्स है, ठीक है, वैसे हम लोग ब्रह्मांड के बारे में, ठीक है, only nine to ten percent ही जानते हैं, ठीक है। लेकिन जो भी हम लोग ब्रह्मांड के बारे में जानते हैं, ठीक है, उस पूरे ब्रह्मांड में, ठीक है, पूरे ब्रह्मांड को हम लोग केवल दो पार्ट में ही डिवाइड कर सकते हैं, एक मैटर, दूसरा what, energy, ठीक है। पहला मैटर, दूसरा what, energy. और हम लोग किसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं केमिस्ट्री में, तो only matter, only what matter. तो याद रखिएगा what is chemistry, तो chemistry is the study of matter, इसको सेंट्रल साइंस भी कहा जाता है, ठीक है। और chemistry is the study of composition, structure, properties, behaviour and the changes, ठीक है। और आपको चैप्टर वन में क्या पढ़ना है, मेनली चेंजेस के बारे में ही डिस्कस करना है, ठीक है। लेकिन चेंजेस के बारे में पढ़ने से पहले आपको बहुत सारी बेसिक चीजों का नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। और हम आपको कंप्लीट नॉलेज प्रोवाइड करेंगे, कंप्लीट एकदम बेसिक लेवल से एडवांस लेवल तक आपको हम नॉलेज प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। अच्छा, और ये जो बेसिक्स हम आपको बता रहे हैं, ये बेसिक्स केवल आपको इस चैप्टर में ही नहीं, यानी केवल चैप्टर वन में ही नहीं हो, यूज होगा इसका, इससे आपका यानी जो बेसिक्स हम आपको बता रहे हैं इसका यूज, इसका हेल्प आपको फर्दर केमिस्ट्री में मिलने वाला है, ठीक है। That is why आपने कंप्लीट फोकस करना है, ठीक है। कहाँ फोकस करना है? जो जो बेसिक्स हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो केमिस्ट्री हमने जान लिया, क्या क्या जान लिया हमने? केमिस्ट्री जान लिया, केमिस्ट्री किस वर्ड से आया हुआ ये जान लिया हमने, है ना। और साइंस क्या होता है, और ये हमने आपको एक्स्ट्रा ब्रांचेस तो हमने बता दिया, ठीक है। ये एक्स्ट्रा ब्रांचेस याद रखिएगा, nano chemistry, combinatorial chemistry, astro chemistry, environmental chemistry, food chemistry, solid state chemistry, material chemistry, forensic chemistry, medical chemistry, और बहुत सारे केमिस्ट्री होते हैं। नैनो केमिस्ट्री होता है, ठीक है। अच्छा, यहाँ नैनो केमिस्ट्री तो ऑलरेडी लिखा हुआ है, ठीक है। इसमें और बहुत सारे होते हैं, जैसे पेट्रोकेमिस्ट्री होता है, ठीक है, पेट्रोकेमिस्ट्री होता है आपका, न्यूरो केमिस्ट्री होता है, ठीक है, बहुत सारे ब्रांचेज होते हैं, ठीक है। लेकिन वो सब हमने अभी डिस्कस नहीं करना है, ठीक है, ये सब अभी आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। पेट्रोकेमिस्ट्री होता है, न्यूरो केमिस्ट्री है आपका, ठीक है, फार्मा केमिस्ट्री होता है, सरफेस केमिस्ट्री होता है, तो बहुत सारे आपको ब्रांचेज मिल जाएंगे, ठीक है। लेकिन जैसे हमने आपको बताया केवल हमने पांच ब्रांचेज के बारे में ही डिस्कस करना है, और पांच में से क्लास टेंथ में आपको केवल तीन ब्रांचेज के बारे में ही डील करना है, ठीक है। क्लास टेंथ में आपको केवल तीन ब्रांचेज के बारे में ही क्या करना है, डील करना है। चलिए अब थोड़ा देख लेते हैं कि भैया वो कौन कौन से ब्रांचेज हैं। पांच ब्रांचेज हैं, लेकिन कौन कौन से हैं। चलिए सबसे पहला है भैया ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। सबसे पहला कौन सा है? Organic chemistry. दूसरा है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, फिर क्या है फिजिकल केमिस्ट्री, फिर एनालिटिकल केमिस्ट्री, और फिर आपका है बायोकेमिस्ट्री, ठीक है। फिर कौन सा है? बायोकेमिस्ट्री। तो ये टोटल आपके पांच ब्रांचेज हैं, और आपको टेंथ में कौन कौन सा पढ़ना है, तो याद रखिएगा आपको पढ़ना है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ठीक है। अब आप सोचोगे कि भैया ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कौन सा है, तो आप बुक में देखोगे तो आपको एक चैप्टर मिलेगा, that is carbon and its compound, ठीक है, carbon and its what compound, ठीक है। तो कार्बन एंड इट्स कंपाउंड जो है वो आपका जो है वो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि जो भी आप पढ़ रहे हो वो किस ब्रांच के अंदर में आ रहा है, ठीक है। ये तो आपको पता है कि भैया आप केमिस्ट्री पढ़ रहे हो, लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि भैया आप जो भी चैप्टर पढ़ रहे हो वो कौन से ब्रांच का है, वो किस केमिस्ट्री के किस ब्रांच से बिलोंग करता है, तो ये आपको पता होना चाहिए, है ना। That is why हमने कंप्लीट आपको बताने की कोशिश की है, ठीक है। तो याद रखिएगा पहला कौन सा है, तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। अब हम लोग ये भी डील करते हैं, ये भी डिस्कस करते हैं कि भैया ऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या होता है, ठीक है, इसको भी हम लोग कंप्लीट डिस्कस करते हैं, ठीक है। फिलहाल आप जान लीजिए कि पांच ब्रांचेज है, कौन कौन से, organic, inorganic, physical, analytical chemistry और बायोकेमिस्ट्री, ठीक है। और हमने क्लास टेंथ में केवल इन तीनों के बारे में पढ़ना है, कौन कौन से, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक और फिजिकल के बारे में ही हमने केवल पढ़ना है। याद रखिएगा कौन कौन सा, ऑर्गेनिक है ना, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक और फिजिकल के बारे में ही हमने केवल पढ़ना है, ठीक है। हमने केवल इन तीन ब्रांचेज के बारे में ही क्या करना है, पढ़ना है, ठीक है। अब देखिए, अब बचा बायोकेमिस्ट्री क्या, तो बायोकेमिस्ट्री हमने आपको, ठीक है, हमने आपको ऑलरेडी ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा रखा है। आप अगर आप जानना चाहते हो तो आप एक बार प्लेलिस्ट चेक करोगे, ठीक है, ट्वेल्थ क्लास ट्वेल्थ क्लास का एक बार आप प्लेलिस्ट चेक करोगे तो वहां आपको बायोकेमिस्ट्री मिल जाएगा, ठीक है, वहां से आपको बायोकेमिस्ट्री मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन आपको इसकी जरूरत नहीं है, ठीक है, आपको टेंथ के बाद इसकी जरूरत पड़ सकती है, तो हमने ऑलरेडी बता रखा है बायोकेमिस्ट्री क्या होता है, ठीक है। एनालिटिकल केमिस्ट्री भी हमने बता रखा है, ठीक है। लेकिन हमने किस पर फोकस करना है, हमने केवल फोकस करना है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पर, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री पर और किस पर, फिजिकल केमिस्ट्री पर, ठीक है ना। चलिए अब क्या, अब एक एक करके जान लेते हैं कि भैया ऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या होता है, इनऑर्गेनिक, फिजिकल, एनालिटिकल, बायो, ठीक है। पढ़ना नहीं हमने, लेकिन हम लोग थोड़ा जानेंगे, ठीक है, हम लोग डिस्कस करते हैं कि भैया होता क्या है, ठीक है। हमको नेक्स्ट क्लासेस में पढ़ना है, यानी हमको इलेवन ट्वेल्व पढ़ना है, ठीक है, लेकिन हम लोग थोड़ा जान तो लें कि भैया ये है क्या, बायोकेमिस्ट्री है क्या, एनालिटिकल केमिस्ट्री है क्या। चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं किससे, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से, ठीक है। चलिए, जैसे हमने आपको यहाँ बताया कि भैया आपका एक चैप्टर है क्लास टेंथ में, ठीक है, उस चैप्टर का नाम क्या है, that is carbon and its compound, ये आपका चैप्टर है, है है ना। और I think ये आपके केमिस्ट्री का लास्ट चैप्टर है, ठीक है। ये जो चैप्टर है आपका कार्बन एंड इट्स कंपाउंड, ये जो है आपके केमिस्ट्री का लास्ट चैप्टर है, ठीक है। यानी आपको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ना है, ठीक है। अब देखिए, आइए भैया ऑर्गेनिक केमिस्ट्री देखिए क्या होता है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ठीक है। तो एकदम सिंपल तरीके से अगर आप यहाँ पे देखो, सिंपल तरीके से आप ये डेफिनेशन पढ़ो, ठीक है। क्या है डेफिनेशन, तो organic chemistry is the study of chemical compound consist primarily of भैया कार्बन एंड हाइड्रोजन, ठीक है। यानी सिंपल तरीके से समझिएगा, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, ठीक है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम लोग उन कंपाउंड्स के बारे में डिस्कस करते हैं, डील करते हैं, ठीक है। फिर से फिर से ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम लोग उन कंपाउंड्स के बारे में डील करते हैं जो या जिनमें केवल कार्बन और हाइड्रोजन होता है, एक लाइन में, ठीक है, जिनमें केवल कार्बन और हाइड्रोजन होता है, केवल हम लोग उन कंपाउंड्स के बारे में क्या करते हैं, डील करते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा केमिस्ट्री क्या होता है, तो पहला पॉइंट कि भैया केमिस्ट्री ब्रांच है, किसका ब्रांच है, not chemistry, organic chemistry. देखिए यहाँ पे मिस कर रहे हैं हम लोग, किसकी बात कर रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की। तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ब्रांच है, किसका ब्रांच है, तो केमिस्ट्री का ब्रांच है, जिसमें हम लोग केवल कार्बन वैसे कंपाउंड्स के बारे में डिस्कस करते हैं, डील करते हैं, ठीक है, जिसमें क्या है, कार्बन और हाइड्रोजन है, ठीक है। यहां पढ़िए, organic chemistry is the study of chemical compound consist primarily of carbon and hydrogen. यानी हम लोग ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में उन कंपाउंड्स के बारे में डील करते हैं, डिस्कस करते हैं, जिनमें मेनली क्या है आपका, मेनली कार्बन है और हाइड्रोजन है। मेनली क्या है, कार्बन है और क्या है भैया, हाइड्रोजन है, ठीक है ना। अच्छा, अब वैसे कंपाउंड जिनमें क्या है, केवल हाइड्रोजन है और कार्बन है, उनको बोलते हैं हाइड्रोकार्बन। याद रखिएगा, उनको क्या बोलते हैं, तो उनको बोलते हैं हाइड्रोकार्बन। ठीक है, तो सिंपल तरीके से बोल सकते हैं कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में है ना हम लोग केवल हाइड्रोकार्बन के बारे में डिस्कस करते हैं। सिंपल तरीके से समझिएगा, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम लोग केवल किसके बारे में डिस्कस करते हैं, तो केवल हम लोग हाइड्रोकार्बन के बारे में क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं। ठीक है, अच्छा, हाइड्रोकार्बन से भी आप बेहतर बोल सकते हो कि भैया हम लोग ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में डिस्कस करते हैं। ठीक है, किस कौन सा कंपाउंड, तो ऑर्गेनिक कंपाउंड। ठीक है, अब कंपाउंड क्या होता है, ठीक है, ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या होता है, तो ये सब हम लोग लेटर डिस्कस करेंगे। ठीक है, थोड़ी देर में हम लोग सब चीज, हर एक चीज को डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो फिलहाल आप याद कर लीजिए ऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या होता है, तो किसका ब्रांच होता है, तो केमिस्ट्री का ब्रांच होता है, जिसमें हम लोग उन कंपाउंड्स के बारे में डिस्कस करते हैं जिसमें केवल क्या होगा, कार्बन और हाइड्रोजन होगा। ठीक है, और कार्बन और हाइड्रोजन वाले कंपाउंड्स को क्या बोलते हैं, तो भैया हाइड्रोकार्बन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हाइड्रोकार्बन। ठीक है, और जिसको हम लोग ऑर्गेनिक कंपाउंड्स भी बोलते हैं, ठीक है, जिसको हम लोग ऑर्गेनिक कंपाउंड्स भी बोलते हैं। ठीक है, तो आप सिंपल तरीके से ये भी बोल सकते हो कि भैया स्टडी ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, ठीक है, study of organic compounds is called organic chemistry. Simple सा definition, study of organic compounds is called organic chemistry. ठीक है ना, तो उम्मीद है आपको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री समझ आ गया होगा। एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं, ठीक है, ताकि आपको याद हो जाए। ठीक है, तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या होता है, तो भैया ब्रांच होता है केमिस्ट्री का, जिसमें हम लोग उन कंपाउंड्स के बारे में डील करते हैं, ठीक है, उन कंपाउंड्स के बारे में डील करते हैं जिसमें मेनली कार्बन होता है और हाइड्रोजन होता है। ठीक है, जिसमें मेनली क्या होता है, कार्बन होता है और हाइड्रोजन होता है, यानी हाइड्रोकार्बन के बारे में मेनली क्या करते हैं, डील करते हैं। हाइड्रोकार्बन यानी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, हाइड्रोकार्बन यानी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, ठीक है ना, अब तो याद हो गया होगा। ठीक है, अब देखिए सिंपल तरीके से भी समझो, अगर आपको ये सब भी नहीं समझ आया तो सिंपल एक ऐसा ब्रांच जिसमें हम लोग मेडिसिन के बारे में डील करते हैं, डिटर्जेंट सोप के बारे में डील करते हैं, प्लास्टिक्स के बारे में क्या करते हैं, डील करते हैं, तो वो कौन सा ब्रांच है, वो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है। सिंपल सी बात है, वो कौन सा ब्रांच है, लेकिन किसका ब्रांच, तो केमिस्ट्री का ब्रांच, ये ध्यान दीजिएगा, केमिस्ट्री का ब्रांच। ठीक है, चलिए ये तो हो गई बात ऑर्गेनिक की। अब बात करते हैं किसकी, इनऑर्गेनिक की, है ना। अब बात करते हैं किसका, इनऑर्गेनिक का। ठीक है, तो सिंपल तरीके से समझिएगा, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या होता है। ठीक है, तो एक एक ऐसा ब्रांच, ठीक है, एक ऐसा ब्रांच जिसमें, लेकिन किसका ब्रांच, तो केमिस्ट्री का ब्रांच, क्योंकि हम लोग केमिस्ट्री बोल केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो बार बार केमिस्ट्री बोलना कंपलसरी नहीं है। ठीक है, आप समझ जाओ खुद से कि भैया हम लोग केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो केमिस्ट्री के ब्रांच के बारे में डिस्कस हो रही है। ठीक है, तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या होता है, ठीक है, तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ठीक है, किसका ब्रांच है, तो केमिस्ट्री का ब्रांच है, जिसमें हम लोग इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में डील करते हैं। सिंपल तरीके से समझिएगा एकदम ध्यान से, इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में क्या करते हैं, डील करते हैं। याद रखिएगा इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या होता है, फिर से इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या होता है, ठीक है, तो एक ऐसा ब्रांच होता है केमिस्ट्री का जिसमें हम लोग इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में, किसके बारे में, तो इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में क्या करते हैं, डील करते हैं, डिस्कस करते हैं। ठीक है, अच्छा, अगर आपको ये समझ आ गया तो ठीक है, अगर नहीं समझ आया तो आप इसको ऐसे समझो, ठीक है, आप इसको ऐसे समझो कि भैया एक ऐसा एक ऐसा ब्रांच केमिस्ट्री का जिसमें हम लोग Elements के बारे में डिस्कस करते हैं, हम लोग मिनरल्स के बारे में डिस्कस करते हैं, हम लोग ऑक्साइड्स के बारे में क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं। सिंपल सी बात है। ठीक है, या आप ऐसे भी बोल सकते हो कि भैया इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या होता है, तो एक ऐसा ब्रांच होता है केमिस्ट्री का जिसमें हम लोग उन कंपाउंड्स के बारे में डील करते हैं, समझिएगा ध्यान से, उन कंपाउंड्स के बारे में डील करते हैं जिसमें सी एच बॉन्ड नहीं होता है, जिसमें कार्बन हाइड्रोजन नहीं होता है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में क्या था, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम लोग उन कंपाउंड्स के बारे में डील करते हैं जिसमें जिनमें सी एच बॉन्ड होता है, यानी कार्बन हाइड्रोजन होता है, यानी हाइड्रोकार्बन होता है। ठीक है, ठीक है, जबकि इनऑर्गेनिक में क्या होता है कि हम लोग उन कंपाउंड्स के बारे में डील करते हैं, ठीक है, इनऑर्गेनिक में हम लोग उन कंपाउंड्स के बारे में डील करते हैं, ठीक है, जिसमें हाइड्रोजन कार्बन बॉन्ड यानी कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड, यहां देखिए सी एच बॉन्ड नहीं होता है, do not contain C H bond, ठीक है, do not contain C H bond, ठीक है ना। ये आप सिंपल तरीके से बोलो, एक ऐसा ब्रांच जिसमें हम लोग किसके बारे में डील करते हैं, इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में डील करते हैं। तो अगर आप इनऑर्गेनिक कंपाउंड के बारे में डील करोगे तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक कंपाउंड के बारे में डील करोगे, ठीक है, ऑर्गेनिक कंपाउंड के बारे में डील करोगे तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। ठीक है, तो उम्मीद है आपको ये दोनों ब्रांच, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या होता है, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या होता है, ये दोनों अच्छे तरीके से आपको समझ आ गया होगा। ठीक है ना। अब देखिए, ठीक है, अब देखिए ये तो हमने आपको बता दिया कि भैया ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कौन सा चैप्टर है आपका, तो कार्बन एंड इट्स कंपाउंड। ठीक है, अब बात आती है कि भैया इनऑर्गेनिक में कौन कौन सा है। ठीक है, तो इनऑर्गेनिक में आपको बहुत सारे ब्रांचेस पढ़ने हैं। ठीक है, बहुत सारे not branches, बहुत सारे चैप्टर्स पढ़ने हैं। जैसे कौन कौन सा, जैसे आपको एक चैप्टर मिलेगा Periodic Table, है ना, आपको एक चैप्टर मिलेगा Periodic Table, वो भी इनऑर्गेनिक में आ जाता है। ठीक है, आपको मिलेगा एक चैप्टर एसिड बेस सॉल्ट, वो भी इनऑर्गेनिक में आ जाता है। ठीक है, तो सबसे अधिक सबसे अधिक आपको इनऑर्गेनिक यानी क्लास टेंथ में सबसे अधिक आपको इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री ही पढ़ना है। चलिए यहां तक हो गई बात कि भैया ऑर्गेनिक क्या होता है, इनऑर्गेनिक क्या होता है। ठीक है, अब बात आती है किसकी, तो फिजिकल केमिस्ट्री की। ठीक है, अब बात आती है फिजिकल केमिस्ट्री की। चलिए अब थोड़ा डिस्कस कर लिया जाए कि भैया फिजिकल केमिस्ट्री क्या होता है, है ना। तो सिंपल तरीके से समझिएगा। ठीक है, फिज, फिजिकल केमिस्ट्री क्या होता है, देखिए नाम से क्लियर है, यहाँ पे देखिए थोड़ा फिजिक्स, यहाँ से आपको फील आ जाएगा, फिजिकल यानी थोड़ा फिजिक्स से फील आ जाएगा आपको। ठीक है, और यहाँ पे केमिस्ट्री तो आपको पता ही है, है ना, केमिस्ट्री तो आपको पता ही है। तो केमिस्ट्री का मतलब क्या चीज, केमिस्ट्री यानी सिंपल सा डेफिनेशन, स्टडी ऑफ मैटर, है ना। केमिस्ट्री यानी एक लाइन में अब बता दो कि भैया स्टडी ऑफ मैटर।
ठीक है, तो सिंपल तरीके से समझिएगा, अगर आप फिजिक्स के लॉज, फिजिक्स की थ्योरीज, फिजिक्स के लॉज, फिजिक्स के टेक्निक अगर आप केमिस्ट्री पर अप्लाई करते हो, ठीक है, यहां पर पढ़िए एक बार, physical chemistry is the application of technique and theory of physics to the chemical system. यानी अगर जो भी आपने फिजिक्स के लॉ पढ़े, ठीक है, जो भी आपने फिजिक्स की थ्योरी पढ़ी, अगर उसको आप केमिकल सिस्टम पे अप्लाई करते हो, अगर आप उसको क्या करते हो, केमिकल सिस्टम पे अप्लाई करते हो, तो वो जो ब्रांच है, है ना, वो जो ब्रांच है, वो ब्रांच क्या कहलाएगा, वो ब्रांच कहलाएगा फिजिकल केमिस्ट्री। याद रखिएगा वो ब्रांच कौन सा है, तो वो ब्रांच है आपका फिजिकल केमिस्ट्री। फिर से एक बार, फिर से यहाँ पे पढ़ो फिर से कि एक ऐसा ब्रांच जिसमें फिजिक्स की जो भी थ्योरीज है, जो भी टेक्निक्स है फिजिक्स की, अगर आप केमिकल सिस्टम पे अप्लाई करते हो, ठीक है, तो वो जो ब्रांच है उस ब्रांच को क्या बोलते हैं, फिजिकल केमिस्ट्री। याद रखिएगा उस ब्रांच को क्या बोलते हैं, फिजिकल केमिस्ट्री। ठीक है, जैसे जैसे कंबसन हो गया आपका, है ना, ये ये देखिए यहाँ पे आई मिसिंग है, कंबसन हो गया आपका, इलेक्ट्रोप्लेटिंग हो गया। इलेक्ट्रोप्लेटिंग के बारे में आपको पता होगा, है ना, इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या होता है, the process of depositing a thin layer of desired metal over another metal, है ना, ओवर अनदर मेटल सरफेस, उसको क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोप्लेटिंग बोलते हैं। ठीक है, कंबसन आपको पता होगा, ठीक है, अगर नहीं पता तो हम लोग कंबसन के बारे में डिटेल में भी डील करेंगे। ठीक है, देखिए हम कोशिश कर रहे हैं कि आपको हम छोटी से छोटी बात समझाएं, फिर भी अगर आपको कोई भी बात नहीं समझ आती, कोई भी पॉइंट अगर आपको नहीं समझ आता है तो आप हमको बताइएगा, उस पॉइंट पर हम डिटेल में, ठीक है, उस पॉइंट पर हम डिटेल में आपको लेक्चर प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, चलिए यहां तक क्लियर हो गया कि भैया ऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या होता है, तो एक लाइन में कि भैया ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में अगर डिस्कस कर रहे हो, डील कर रहे हो तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में डिस्कस करोगे तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, अगर फिजिक्स के लॉज थ्योरी को अगर आप केमिकल सिस्टम पे अप्लाई करते हो, ठीक है, तो वो क्या हो गया, फिजिकल केमिस्ट्री। ठीक है, और एग्जांपल्स याद रखिएगा, अगर आप इलेक्ट्रोप्लेटिंग के बारे में डिस्कस कर रहे हो, अगर आप कंबसन के बारे में डिस्कस करो कर रहे हो, अगर आप फ्लोरोसीन के बारे में डिस्कस कर रहे हो, तो समझ लो कि भैया ये क्या है, ये सारे फिजिकल केमिस्ट्री के अंडर में आ जाएंगे। ठीक है, ये तो तीन ब्रांचेज हो गए ना, यानी तीन ब्रांचेज हमने कवर कर लिए। अभी बाकी है क्या बाकी है, अभी जैसे हमने आपको बताया कि भैया ये तीनों आपको पढ़ने हैं टेंथ में, ठीक है, ये तीनों तो आपको पढ़ने हैं, लेकिन हम जो है इन दोनों के बारे में भी आपको बताएंगे थोड़ा। ठीक है, और जैसे हमने आपको बताया कि भाई ये बायोकेमिस्ट्री और एनालिटिकल केमिस्ट्री हमने ऑलरेडी ट्वेल्थ क्लास वाले प्लेलिस्ट में बता रखा है। ठीक है, तो अगर आप चाहते हो तो एक बार उसको देख लेना। ठीक है, लेकिन हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा बायोकेमिस्ट्री पहले देख लेते हैं। ठीक है, देखिए नाम से क्लियर है बायोकेमिस्ट्री, है ना। अब बायो का मतलब क्या, तो बायो का मतलब होता है लिविंग। ठीक है, बायो का मतलब क्या होता है, लिविंग। ठीक है, समझिएगा ध्यान से, यहाँ पे बायो है, बायो का मतलब क्या होता है, तो बायो का मतलब होता है लिविंग, है ना, और केमिस्ट्री आपको पता है, केमिस्ट्री का मतलब आपको पता है, ठीक है। तो सिंपल तरीके से अगर समझा जाए, सिंपल तरीके से अगर कहा जाए, ठीक है, तो भाई बायोकेमिस्ट्री क्या होता है, ठीक है, तो ठीक है लिविंग ऑर्गेनिज्म, ठीक है, लिविंग ऑर्गेनिज्म में जो केमिकल प्रोसेसेस होते हैं, केमिकल प्रोसेस जो होता है, फिर से फिर से एक बार, लिविंग ऑर्गेनिज्म में, ठीक है, लिविंग ऑर्गेनिज्म में जो केमिकल प्रोसेस होता है, अगर आप उसको स्टडी करते हो, ठीक है, अगर आप उसको स्टडी करते हो तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं बायोकेमिस्ट्री। फिर से बायोकेमिस्ट्री क्या होता है, तो एक ऐसा ब्रांच होता है, एक ऐसा क्या होता है, ब्रांच होता है, किसका ब्रांच होता है, तो केमिस्ट्री का ब्रांच होता है, ठीक है, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, केमिकल प्रोसेस के बारे में तो डील करते ही हैं, लेकिन वैसे केमिकल प्रोसेस जो कहाँ पे होते हैं, ठीक है, that takes place in living organism, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म में जो केमिकल प्रोसेस होते हैं, अगर हम उनके बारे में डील करते हैं, डिस्कस करते हैं, ठीक है, तो वो जो ब्रांच है, ठीक है, वो जो ब्रांच है, वो ब्रांच क्या कहलाएगा, वो ब्रांच कहलाएगा that is biochemistry, ठीक है। और बायोकेमिस्ट्री में हम लोग मेनली किसके बारे में डील करते हैं, तो हार्मोन्स के बारे में, डी एन ए के बारे में, आर एन ए के बारे में डील करते हैं, फोटोसिंथेसिस के बारे में डील करते हैं। बायोकेमिस्ट्री में हम लोग कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में डील करते हैं। सिंपल तरीके से आप बोलो तो हम लोग बायोमोलिक्यूल्स के बारे में क्या करते हैं, डील करते हैं, ठीक है। बायोमोलिक्यूल्स के बारे में हम लोग क्या करते हैं, डील करते हैं, ठीक है। और बायोमोलिक्यूल्स में कौन कौन सा आ जाएगा, कार्बोहाइड्रेट है, फैट है, विटामिन है, मिनरल्स है, न्यूक्लिक एसिड है, ठीक है। तो ये सब किस में आ जाएंगे, ये सब बायोमोलिक्यूल्स में आ जाएंगे। तो सिंपल तरीके से अगर कहो एकदम एक लाइन में कि भैया what is biochemistry, तो स्टडी ऑफ बायोमोलिक्यूल्स। अगर आप बायोमोलिक्यूल्स के बारे में स्टडी कर रहे हो तो समझ लो कि वो भैया वो क्या है, बायोकेमिस्ट्री है, ठीक है, वो क्या है, बायोकेमिस्ट्री है, ठीक है ना। चलिए ये तो हो गई बात बायोकेमिस्ट्री की। अब एक और बच गया, क्या बच गया, एनालिटिकल केमिस्ट्री। चलिए अब थोड़ा एनालिटिकल केमिस्ट्री को भी डिस्कस कर लिया जाए कि भैया एनालिटिकल केमिस्ट्री क्या होता है, ठीक है। तो देखिए एकदम सिंपल शब्दों में, ठीक है, एकदम सिंपल शब्दों में क्या होता है, तो देखिए एक ऐसा ब्रांच होता है केमिस्ट्री का, एक ऐसा ब्रांच होता है किसका, केमिस्ट्री का, जिसमें, ठीक है, जिसमें हम लोग किसके बारे में डील करते हैं, तो सेपरेशन के बारे में डील करते हैं, आइडेंटिफिकेशन के बारे में डील करते हैं, क्वांटिफिकेशन के बारे में डील करते हैं, ठीक है। फिर किससे, किसके बारे में, सेपरेशन के बारे में। अच्छा, अब सेपरेशन का मतलब क्या होता है, तो अलग करना, है ना। तो मान लो, क्या मान लो कि कोई भी मैटर है, है ना, कोई भी क्या है, मैटर है। अच्छा, मैटर है तो वो डिफरेंट डिफरेंट चीजों से मिलकर बना होगा, ठीक है, यानी वो डिफरेंट डिफरेंट उसके कंपोनेंट्स होंगे। फिर से कोई भी मैटर है, कोई भी चीज है, मान लो हर एक चीज तो मैटर है, हर एक चीज क्या है, मैटर है। अच्छा, मैटर है तो वो डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट से मिलके बने होंगे, है ना। वो जो मैटर है वो आपका डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट से मिलके बना होगा, ठीक है। तो वो जो कंपोनेंट है उन कंपोनेंट को क्या करना, सेपरेट करना, उन कंपोनेंट को अलग करना, उन कंपोनेंट को पहचानना, उन कंपोनेंट को पता करना कि वो जो कंपोनेंट है अगर उस अगर वो उस मैटर में वो कंपोनेंट है तो कितना है, यानी उसकी क्वांटिटी कितनी है, ठीक है। तो अगर आप सेपरेशन के बारे में, आइडेंटिफिकेशन के बारे में, क्वांटिफिकेशन के बारे में, ठीक है, किसका, लेकिन किसका, तो केमिकल कंपोनेंट का, ठीक है, और केमिकल कंपोनेंट ऑफ किसका, मैटर का। फिर से एक बार, तो मैटर, कोई भी मैटर है, कोई भी चीज मैटर है, हर एक चीज मैटर है, ठीक है। तो मैटर जो है वो डिफरेंट डिफरेंट केमिकल कंपोनेंट से मिलकर बना होगा। तो उस केमिकल कंपोनेंट्स को अलग करना, उनको पहचानना कि भाई वो किस कौन कौन से केमिकल कंपोनेंट्स हैं, उनकी मात्रा पता करना। तो अगर आप इन चीजों के बारे में डील करते हो, अगर आप डीप एनालिसिस करते हो मैटर के बारे में, ठीक है, डीप एनालिसिस करते हो किसके बारे में, मैटर के बारे में, ठीक है। अच्छा, not matter, अब बोलो कि भाई केमिकल कंपोनेंट्स ऑफ मैटर है ना, केमिकल कंपोनेंट्स ऑफ मैटर यानी जो मैटर के जो केमिकल कंपोनेंट्स हैं, अगर उनके बारे में अगर आप डीप एनालिसिस करते हो, ठीक है, तो वो जो डीप स्टडी है, डीप एनालिसिस है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं एनालिटिकल केमिस्ट्री। याद रखिएगा, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं एनालिटिकल केमिस्ट्री, ठीक है। तो डेफिनेशन याद रखिएगा, एनालिटिकल एनालिटिकल केमिस्ट्री किसका ब्रांच होता है, तो केमिस्ट्री का ब्रांच होता है, ठीक है, जिसमें हम लोग किसके बारे में डील करते हैं, तो सेपरेशन के बारे में, आइडेंटिफिकेशन के बारे में, क्वांटिफिकेशन के बारे में, ठीक है, लेकिन किसका, तो केमिकल कंपोनेंट, ठीक है, केमिकल कंपोनेंट, लेकिन किसका केमिकल कंपोनेंट, तो मैटर का केमिकल कंपोनेंट, ठीक है ना। यहां तक क्लियर हो गया ना। अब जैसे एग्जांपल के तौर पे देखिए, जैसे आप पानी को टेस्ट करना है ना, जैसे क्वालिटी टेस्टिंग ऑफ वाटर, इसमें इसका यूज होता है, ठीक है। तो पानी है तो हो सकता है कि पानी आपका शुद्ध नहीं है, या पानी में हो सकता है कि बहुत सारे केमिकल्स मिले हों, तो उन केमिकल्स को अलग करना, ठीक है, उन केमिकल्स को पहचानना कि भाई पानी में कौन से केमिकल्स मिले हैं, ठीक है, कितनी मात्रा में मिले हैं। तो अगर आप इन चीजों के बारे में स्टडी करते हो, ठीक है, तो वो क्या कहलाएंगे, वो एनालिटिकल एनालिटिकल केमिस्ट्री कहलाएंगे, ठीक है। क्राइम इन्वेस्टिगेशन में इसका यूज होता है, है ना, ब्लड के एग्जामिनेशन में, है ना, भाई ब्लड में पता करना कि भाई ब्लड में जो भी है, ठीक है, ब्लड टेस्ट होता है, बहुत सारे टेस्ट होते हैं, ठीक है, तो ये सब में क्या होता है, यूज होता है किसका, एनालिटिकल केमिस्ट्री है, ठीक है। तो अगर आप ब्लड को आप जांच रहे हो, ठीक है, अब ब्लड के बारे में अगर आपको नहीं पता है तो आप हमको बताइएगा, ब्लड के बारे में हम डिटेल आपको जानकारी दे देंगे, ठीक है। तो ये तो हो गई बात एनालिटिकल केमिस्ट्री की। तो ये पांच ब्रांचेज हैं, ठीक है, ये जो है आपके पांच ब्रांचेज हैं, ठीक है, जिसमें <clears throat> हमने केवल तीन ब्रांचेज के बारे में ही क्या करना है, डील करना है, ठीक है। तो एक बार रिपीट कर लिया जाए, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री यानी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का स्टडी, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री यानी इनऑर्गेनिक कंपाउंड का स्टडी, फिजिकल केमिस्ट्री यानी फिजिक्स के लॉ को केमिकल सिस्टम पे अप्लाई करना, ठीक है। एनालिटिकल केमिस्ट्री तो हमने आपको बताया कि भैया मैटर के जो केमिकल कंपोनेंट्स है उनको अलग करना, उनको पहचानना और उनकी मात्रा पता करना।
थीम क्या होता है, एनालिटिकल केमिस्ट्री होता है। फिर बायोकेमिस्ट्री हमने आपको बताया कि भाई बायोमोलिक्यूल्स के बारे में अगर आप स्टडी कर रहे हो तो वो क्या है, बायोमोलिक्यूल्स है, ठीक है। तो ये आपके पांच मेजर ब्रांचेज हैं, लेकिन हमने केवल ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक और फिजिकल पढ़ना है, ठीक है। और उसमें भी हमको मेनली इनऑर्गेनिक ही पढ़ना है, ठीक है, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक ही पढ़ना है, ठीक है। फिजिकल भी हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए ये सब तो हो गई बात। फिर यहाँ पे हमने देखा कि भैया केमिस्ट्री क्या होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा स्टडी ऑफ मैटर, केमिस्ट्री को सेंट्रल साइंस भी कहा जाता है, ठीक है। और एक पॉइंट और यहाँ पे आपको बताना चाहेंगे, एंटोनी लेवोजर को, ठीक है, एंटोनी लेवोजर को फादर ऑफ केमिस्ट्री कहा जाता है, ठीक है। ये भी याद रखिएगा, एंटोनी लेवोजर को फादर ऑफ केमिस्ट्री कहा जाता है, ठीक है, ये भी पॉइंट याद रखिएगा। चलिए उसके बाद हमने आपको कुछ और ब्रांचेज यहाँ पे बताए थे, ठीक है, जैसे नैनो केमिस्ट्री, ठीक है, एस्ट्रो केमिस्ट्री, एनवायरमेंटल केमिस्ट्री, ठीक है। तो ये सब ब्रांचेज आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक है, लेकिन अभी आपको पढ़ना नहीं है, ठीक है। चलिए ये सब तो हो गई बातें कि भैया केमिस्ट्री क्या होता है, केमिस्ट्री किस वर्ड से आया हुआ है, ब्रांचेज कौन कौन से होते हैं, ठीक है, फादर कौन है केमिस्ट्री का, एग्जैक्ट डेफिनेशन क्या है, organic, inorganic, physical, bio, analytical chemistry, ये सब क्या होते हैं, ठीक है। ये सब तो हमने बेसिक डिस्कस कर लिया है ना। अब बारी आती है किसकी, अब बारी आती है मैटर के क्लासिफिकेशन की, है ना। क्यों ऐसा, ऐसा क्यों, क्यों हम लोग ये टॉपिक चूज कर रहे हैं पढ़ने के लिए? तो देखो ध्यान से, जैसे हमने आपको बताया कि भैया केमिस्ट्री है, ठीक है, केमिस्ट्री में है क्या, मेनली मैटर, मैटर किसी से बना हुआ है, मैटर का स्ट्रक्चर क्या है, प्रॉपर्टीज क्या है, बिहेवियर क्या है, इंटरेक्शन क्या है, चेंजेस कैसे होंगे मैटर में, तो ओवरऑल केमिस्ट्री है क्या, मैटर। तो सबसे पहले जानना पड़ेगा, ठीक है, कि भैया मैटर क्या होता है, ठीक है। वैसे आपने पढ़ रखा होगा, नीचे क्लासेस में आपने पढ़ रखा होगा, ठीक है, लेकिन फिर भी हम थोड़ा सा एक बार रिकैप करा देते हैं आपको, एक बार रिकॉल करा देते हैं, ठीक है, जिससे आपको थोड़ा समझ आएगा बेहतर, ठीक है। चलिए मैटर, तो मैटर आपको पता होगा, ठीक है, हर एक चीज मैटर है, हर एक चीज क्या है वो मैटर है, है ना। अच्छा, तो कैसे हम लोग पता करते हैं कि भैया मैटर है, तो हमने आपको वैसे बता भी रखा है, ठीक है। तो वैसा कोई भी चीज जो स्पेस ऑक्यूपाई करेगा, है ना, ऐसा कोई भी चीज जो क्या करेगा, स्पेस ऑक्यूपाई करेगा, एंड हैविंग सम मास, है कि नहीं, और उसके पास क्या होगा, मास होगा, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं मैटर, ठीक है। सिंपल सी बात है, मैटर क्या होता है, तो anything having some mass and occupy some spaces, mass होगा, स्पेस ऑक्यूपाई करेगा, वो क्या हो गया, मैटर हो गया, है ना, वो क्या हो गया, मैटर हो गया। आ रही बात समझ में, वो क्या होगा, वो क्या हो गया, मैटर हो गया, ठीक है। अब देखिए ये सब क्या है, मैटर है, ठीक है। ये सब जो यहाँ पे दिखाए गए हैं आपको, ये सब क्या है, मैटर है, हर एक चीज मैटर है, ठीक है। अब देखिए मैटर को, को क्लासिफाई करा जाता है, ठीक है, मैटर को क्या किया जाता है, क्लासिफाई करा जाता है, ठीक है। तो मैटर को दो पार्ट में हम लोग मेनली क्लासिफाई करते हैं, है ना। मैटर को हम लोग क्या करते हैं, मेनली दो पार्ट में क्या करते हैं, क्लासिफाई करते हैं, ठीक है। अब कौन कौन सा क्लासिफिकेशन वो देख लो थोड़ा, ठीक है, वो देख लो थोड़ा। तो मैटर को यूजुअली हम लोग दो पार्ट में, एक होता है फिजिकल क्लासिफिकेशन, है ना, कौन सा क्लासिफिकेशन, फिजिकल क्लासिफिकेशन, और दूसरा कौन सा होता है, दूसरा होता है आपका केमिकल क्लासिफिकेशन। याद रखिएगा मैटर को यूजुअली हम लोग जो है दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, ठीक है, दो पार्ट में क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। कौन कौन सा पार्ट, तो एक होता है फिजिकल क्लासिफिकेशन, दूसरा क्या होता है, केमिकल क्लासिफिकेशन, ठीक है। फिजिकल में भी हम लोग एनर्जी बेसिस के आधार पे क्लासिफाई करते हैं दो पार्ट में। एक होता है लो एनर्जी के आधार पे, है ना, लो एनर्जी के आधार पे, दूसरा होता है हाई एनर्जी के आधार पे, है ना। और अभी आपको जो है केवल लो एनर्जी स्टेट्स के बारे में ही डिस्कस करना होता है, ठीक है। जैसे कौन कौन सा, जैसे सॉलिड, और हमने आपको solid state, complete solid state पढ़ा रखा है, ठीक है। हमने आपको लिक्विड के बारे में बता रखा है, गैस के बारे में भी आपको बता रखा है, ठीक है। एक बार आप चेक करोगे प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो सॉलिड, फिर क्या होता है, फिर होता है आपका लिक्विड, फिर क्या होता है आपका गैस होता है, ठीक है, फिर क्या होता है आपका गैस होता है, ठीक है। और ये सब आपको नहीं पढ़ना है, हाई एनर्जी स्टेट अभी आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है, केवल आपको अभी लो एनर्जी स्टेट पढ़ना होता है, ठीक है। सॉलिड में भी हमने आपको बता रखा है कि भैया सॉलिड दो तरह के होते हैं, ठीक है। एक होता है आपका कौन सा, क्रिस्टलाइन सॉलिड, है ना, एक जो होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्रिस्टलाइन सॉलिड बोलते हैं। दूसरा जो होता है, दूसरे वाले को क्या क्या बोलते हैं, दूसरे वाले को बोलते हैं एमॉर्फस सॉलिड बोलते हैं, है ना। जो दूसरा होता है, दूसरे को क्या बोलते हैं हम, दूसरे वाले को बोलते हैं एमॉर्फस सॉलिड बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, फिर क्या, फिर ये जो क्रिस्टलाइन सॉलिड्स होते हैं ये चार तरह के होते हैं, ठीक है। ये जो क्रिस्टलाइन सॉलिड्स होते हैं चार तरह के होते हैं। पहला होता है आयनिक सॉलिड, है ना, पहला कौन सा होता है, आयनिक सॉलिड। फिर होता है आपका मॉलिक्यूलर सॉलिड, ठीक है। फिर होता है आपका कोवेलेंट सॉलिड, फिर होता है आपका मेटेलिक सॉलिड, है ना, मेटेलिक सॉलिड होता है, ठीक है। और फिर ये जो मॉलिक्यूलर होता है ये भी तीन तरह के होते हैं, याद रखिएगा। एक होता है पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड, दूसरा होता है आपका नॉन पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड, है ना, और तीसरा होता है आपका हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूलर सॉलिड, ठीक है, हाइड्रोजन बॉन्डेड क्या चीज, मॉलिक्यूलर सॉलिड, ठीक है। फिर हमने आपको लिक्विड के बारे में बता रखा है कि भैया लिक्विड दो तरह के होते हैं, एक होता है विस्कस लिक्विड, ठीक है, दूसरा होता है आपका नॉन विस्कस लिक्विड, ठीक है। तो ये सब किसका हो गया, ये सब हो गया फिजिकल क्लासिफिकेशन। और फिजिकल क्लासिफिकेशन में भी कौन सा, लो एनर्जी लेवल, यानी वैसे लो एनर्जी लेवल का मतलब क्या हुआ कि वैसे स्टेट वैसे स्टेट ऑफ मैटर जो रूम टेम्परेचर पर एग्जिस्ट करते हैं, रूम टेम्परेचर पर क्या करते हैं, एग्जिस्ट करते हैं, अगर आप उनके बारे में डिस्कस करते हो तो उनको हम लोग बोलते हैं low energy state of matters. कौन कौन सा आता है, मेनली सॉलिड आता है, लिक्विड आता है, गैस आता है, ठीक है। सॉलिड याद रखिएगा, क्रिस्टलाइन सॉलिड और एमॉर्फस सॉलिड।
और क्रिस्टलाइन सॉलिड चार तरह के होते हैं, ionic solid, molecular solid, covalent solid, metallic solid. और मॉलिक्यूलर सॉलिड भी याद रखिएगा, पोलर होता है, नॉन पोलर होता है, हाइड्रोजन बॉन्डेड होता है, ठीक है ना। यहाँ तक क्लियर है ना अच्छे तरीके से। अच्छा, लिक्विड भी याद रखिएगा, एक होता है विस्कस, दूसरा होता है नॉन विस्कस, ठीक है। यहाँ पे हम थोड़ा सा गैस को भी बता देते हैं, गैस भी दो तरह के होते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। एक होता है आइडियल गैस, दूसरा होता है रियल गैस, ठीक है। तो ये सब हो गया आपका फिजिकल क्लासिफिकेशन, लेकिन लो एनर्जी स्टेट के आधार पे, लो एनर्जी बेसिस के आधार पे, ठीक है। लेकिन हमने क्या पढ़ना है, हमने केमिकल क्लासिफिकेशन पढ़ना है, ठीक है। हमने केमिकल क्लासिफिकेशन पढ़ना है। फिजिकल क्लासिफिकेशन हमने आपको नाइन्थ में पढ़ा रखा है, हमने केवल केमिकल क्लासिफिकेशन पढ़ना है, ठीक है। तो देखिए केमिकली, ठीक है, केमिकली हम लोग मैटर को समझिएगा ध्यान से, केमिकली हम लोग मैटर को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, ठीक है। केमिकली हम लोग जो है मैटर को दो पार्ट में क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, ठीक है। कौन कौन सा, एक होता है प्योर, ठीक है, क्या होता है प्योर, दूसरा क्या होता है इम्प्योर, ठीक है, याद रखिएगा। पहला होता है प्योर, दूसरा क्या होता है इम्प्योर। और इम्प्योर को जनरली आप लोग क्या बोलते हो, Mixture बोलते हो, है ना। इम्प्योर को जनरली आप क्या बोलते हो, Mixture बोलते हो, ठीक है ना, एकदम क्लियर है ना। अब देखिए प्योर में क्या क्या आता है, Elements आते हैं, कंपाउंड आता है। प्योर में क्या क्या आता है, एलिमेंट आता है, कंपाउंड आता है। Mixture में क्या क्या आता है, होमोजेनस Mixture आता है, हेट्रोजेनस Mixture आता है, है ना, हेट्रोजेनस Mixture और होमोजेनस Mixture आता है, ठीक है। सॉल्यूशन हमने आपको डिटेल में बता रखा है सॉल्यूशन, ठीक है। सॉल्यूशन अगर आपको कंप्लीट डिटेल में नॉलेज गेन करना है तो एक बार आपने प्लेलिस्ट चेक कर लेना है, वहां से आपको सॉल्यूशन का सीरीज मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। फिर देखिए ये जो हेट्रोजेनस होता है ये इसमें भी आते हैं अलग अलग, एक आता है सस्पेंशन, ये भी हमने आपको बता रखा है सस्पेंशन। फिर इसमें आपको मिल जाएगा कोलोइड्स मिल जाएगा, ठीक है ना। चलिए ये सब तो हो गई बात मैटर का केमिकल क्लासिफिकेशन, ठीक है। तो ये जो क्लासिफिकेशन किया गया है ये कौन सा क्लासिफिकेशन है, ये क्लासिफिकेशन किया गया है ये केमिकल क्लासिफिकेशन। और यहाँ जो हमने क्लासिफाई करा, ठीक है, यहाँ जो हमने क्लासिफाई किया ये फिजिकल क्लासिफिकेशन था, ठीक है। ये जो क्लासिफिकेशन था ये कौन सा क्लासिफिकेशन था, ये फिजिकल क्लासिफिकेशन था, ये वाला केमिकल। तो केमिकली मैटर को हम लोग दो पार्ट में क्या करते हैं, क्लासिफाई करते हैं। एक होता है आपका प्योर, दूसरा होता है इम्प्योर। प्योर में कंपाउंड और Elements, है ना, प्योर में कंपाउंड और Elements, ठीक है। अच्छा, इम्प्योर में या Mixture में होमोजेनस हेट्रोजेनस, होमोजेनस यानी सॉल्यूशन जो हमने बता रखा है आपको। हेट्रोजेनस में क्या क्या आ जाएगा, सस्पेंशन आ जाएगा, कोलोइड आ जाएगा, ठीक है, ये सब आ जाएंगे आपके, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने मैकेनिकल Mixture लिख रखा है, ठीक है। ये जो है मैकेनिकल Mixture है, ठीक है, मैकेनिकल Mixture, ठीक है, मतलब वही हुआ उसका, ठीक है, मैकेनिकल Mixture. चलिए ये तो हो गई बात, ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया। अब देखिए, अब क्या, अब जो है कंपाउंड क्या होता है, एलिमेंट क्या होता है, थोड़ा इसके बारे में डिस्कस कर लिया जाए, ठीक है। एलिमेंट क्या होता है और कंपाउंड क्या होता है ये भी थोड़ा जान लिया जाए, ठीक है। उससे पहले उससे पहले थोड़ा एलिमेंट को क्लासिफाई कर लिया जाए, ठीक है। चलिए तो देखिए एलिमेंट जो होते हैं दो तरह के होते हैं, ठीक है। एलिमेंट जो होते हैं दो तरह के होते हैं, याद रखिएगा। एक होता है स्टेबल एलिमेंट, दूसरा होता है आपके अनस्टेबल एलिमेंट, ठीक है। तो Elements दो तरह के होते हैं, कौन कौन सा, तो याद रखना आपको स्टेबल Elements और अनस्टेबल Elements, ठीक है ना। अच्छा, स्टेबल Elements यानी क्या, तो स्टेबल Elements यानी इनर्ट गैसेज, ठीक है। स्टेबल Elements यानी इनर्ट क्या चीज, गैसेज। इसको हम लोग अनरिएक्टिव गैसेज भी बोलते हैं, याद रखिएगा। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, अनरिएक्टिव गैसेज भी बोलते हैं, ठीक है ना। अच्छा, अब बात आती है कि भैया कौन कौन सा होगा, तो याद रखिएगा यहाँ पे हमने आपको बता रखा है that is helium, neon, ठीक है, helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडन, ठीक है। याद रखिएगा कौन कौन सा, तो helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ठीक है। और इसका ट्रिक क्या है वो भी हमने आपको बता रखा है। इसका ट्रिक होता है हीना, नेहा और करीना जीते रहे, ठीक है। इसका ट्रिक याद रखिएगा, हीना, नेहा और करीना। फिर से यह है हीना, ये है नेहा, हीना, नेहा और करीना जीते रहे, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ये याद रखिएगा ट्रिक किसका है, तो इनर्ट गैस का ये ट्रिक है, ठीक है, जिसको हम लोग स्टेबल बोलते हैं, ठीक है। इसमें एक और है, इसमें एक और है that is un un octium, ठीक है, अन अन ऑक्टियम, ये भी याद रखिएगा। चलिए, ये तो हो गई बात इनर्ट गैस की, है ना। ये किसकी बात हो गई, तो ये बात हो गई इनर्ट गैस की, ठीक है। अब बात करते हैं कि भैया अनस्टेबल में कौन कौन सा होता है, ठीक है। लेकिन उससे पहले थोड़ा एलिमेंट का डेफिनेशन जान लेते हैं, ठीक है। एलिमेंट का थोड़ा डेफिनेशन जान लेते हैं, ठीक है, फिर हम लोग क्लासीफाई करेंगे अनस्टेबल को, ठीक है। देखिए यहां तक तो क्लियर हो गया ना अच्छे तरीके से कि भैया मैटर क्या होता है, ठीक है। मैटर क्या होता है, तो सिंपल सा डेफिनेशन, जिसके पास क्या होगा, मास होगा और जो स्पेस ऑक्यूपाई करेगा, सिंपल सा है, जिसके पास मास होगा और जो क्या करेगा, स्पेस ऑक्यूपाई करेगा, वो मैटर है। और मैटर को हम लोग क्लासिफाई करते हैं फिजिकली और केमिकली। फिजिकली में भी दो स्टेज आता है, एक लो एनर्जी लेवल के बेसिस पर और एक high energy level. Low energy level में मेनली तीन आता है, सॉलिड, लिक्विड, गैस, ठीक है। और हाई एनर्जी लेवल में भी बहुत सारे मिल जाएंगे, जैसे प्लाज्मा है, बी ई सी है, है ना। चलिए ये सब तो हो गई बात। और हम लोग बात करते हैं Chemical Classification की। तो Chemical Classification अभी हमने देख लिया। अब हम लोग बात करते हैं कि एलिमेंट का डेफिनेशन क्या है, कंपाउंड का डेफिनेशन क्या है, कंपाउंड कितने तरह के होते हैं, ठीक है। चलिए थोड़ा एलिमेंट पहले देख लेते हैं, ठीक है। लेकिन एलिमेंट से भी पहले थोड़ा देख लेते हैं कि भाई Pure Substance क्या होता है, ठीक है। एलिमेंट से भी पहले थोड़ा Pure Substance देख लेते हैं, ठीक है। तो सिंपल तरीके से समझिएगा, नाम से क्लियर, प्योर है एकदम, है ना, शुद्ध, एकदम शुद्ध।
तो वैसे, ठीक है, वैसे सबस्टेंस, ठीक है, वैसे सबस्टेंस जो केवल एक तरह के पार्टिकल, फिर से वैसे सबस्टेंस जो केवल एक तरह के पार्टिकल से बने होते हैं, फिर से फिर से एक बार, तो वैसे सबस्टेंस जो केवल एक तरह के पार्टिकल से मिलकर बने होते हैं ना, उनको क्या बोलते हैं, उनको बोलते हैं Pure Substance. ठीक है, फिर से दो substance which consist of only one kind of particle, जो केवल एक तरह के पार्टिकल से मिलकर बने होते हैं, उनको क्या बोलते हैं, Pure Substance. ठीक है ना। अच्छा, या हम लोग ऐसे बोल सकते हैं कि ऐसा कोई भी सबस्टेंस जिसका जिसका कंपोजिशन कांस्टेंट होगा, प्रॉपर्टी क्या होगा, कांस्टेंट होगा, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं Pure Substance. उसको क्या बोलते हैं, Pure Substance. ठीक है, अब आपके मन में एक प्रश्न आ सकता है कि भैया हम कैसे चेक करें कि कोई भी सबस्टेंस प्योर है कि इम्प्योर है। ठीक है, तो प्योरिटी मापने के बहुत सारे तरीके होते हैं, जैसे क्या, जैसे आपका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है, है ना, कोई भी Pure Substance का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है ये डिफिनिट होता है। जो उनका बॉइलिंग पॉइंट होता है, ठीक है, Pure Substance का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है, जो बॉइलिंग पॉइंट होता है, ठीक है, जो फ्रीजिंग पॉइंट होता है, वो क्या होता है, डिफिनिट होता है, ठीक है, फिक्स होता है। ठीक है, जैसे मान लो कि पानी है, ठीक है, एकदम प्योर वाटर है, तो प्योर वाटर का फिक्स है कि भैया वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर ही वो उबलेगा। अब मान लो कि पानी में कुछ आप मिला देते हो, कुछ एक्स्ट्रा आप मिला मिला देते हो, तो, तो वो इम्प्योर हो गया ना, तब उसका बॉइलिंग पॉइंट हंड्रेड डिग्री सेल्सियस नहीं रह जाएगा, ठीक है, उसका बॉइलिंग पॉइंट चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो Pure Substance सिंपल है कि भैया वैसा कोई भी सबस्टेंस जो केवल एक ही तरह के पार्टिकल से मिलके बना होता है उसको बोलते हैं Pure Substance. और कैसे पहचानोगे आप, तो सिंपल सा तरीका है कि डिफरेंट क्या होगा, मेल्टिंग पॉइंट होगा, डिफिनिट उसका बॉइलिंग पॉइंट होगा, डिफिनिट फ्रीजिंग पॉइंट होगा, तो इससे आप पहचान सकते हो। और Pure Substance को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, कौन कौन सा, एक एलिमेंट, दूसरा कंपाउंड। ठीक है, एलिमेंट, दूसरा क्या चीज, कंपाउंड। अब थोड़ा जान लेते हैं एलिमेंट, है ना, एलिमेंट तो सिंपल तरीके से समझिएगा। एलिमेंट, तो एलिमेंट को तो आपने ये समझ लिया कि भैया एलिमेंट क्या है, Pure Substance. ठीक है, ये तो आपने समझ लिया कि भैया एलिमेंट क्या है, तो Pure Substance. देखिए इस तरह का आपको एलिमेंट मिलेगा। ठीक है, अब एलिमेंट के बारे में, ठीक है, मेटल्स के बारे में, नॉन मेटल के बारे में हम लोग एक चैप्टर ही है आपका, I think four या थर्ड चैप्टर है, उसमें हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। ठीक है, उसमें आप, आपको हम हर एक चीज बताएंगे कि भैया मेटल किस वर्ड से आया हुआ है, मेटल है क्या, ठीक है, उसमें हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलिए, लेकिन अभी जैसे हमने आपको बताया कि हम लोग अभी बेसिक डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, तो एलिमेंट याद रखिएगा कि भैया एक Pure Substance होता है जिसको हम लोग स्प्लिट नहीं कर सकते। याद रखिएगा Elements क्या होते हैं, वैसे Pure Substance होते हैं जिनको हम लोग स्प्लिट नहीं कर सकते। ठीक है, देखिए pure substance that can not be broken down by ordinary means, जिनको हम लोग स्प्लिट नहीं कर सकते, यूजुअली हम लोग स्प्लिट नहीं कर सकते हैं, उनको क्या बोलते हैं, उनको बोलते हैं Elements. ठीक है, उनको क्या बोलते हैं, Elements बोलते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ऑर्डिनरी मींस यूजुअली हम लोग नॉर्मल प्रोसेस स्प्लिट नहीं कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं कि स्प्लिट ही नहीं कर सकते हैं, ऐसा भी नहीं है।
ठीक है। अब ये हम लोग कैसे स्प्लिट करते हैं ये हम लोग डिस्कस करेंगे फिजिक्स में, जब हम लोग सोर्स ऑफ एनर्जी पढ़ेंगे ना उस समय हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो फिलहाल अभी आप याद कर लो एलिमेंट क्या होता है। तो एलिमेंट यानी Pure Substance जिसको हम लोग स्प्लिट नहीं कर सकते, जिसको ब्रोक डाउन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और ये देख लो आप, एलिमेंट दो तरह के होते हैं, स्टेबल और अनस्टेबल। स्टेबल हमने आपको बता दिया कि इनर्ट गैस, ठीक है, अनरिएक्टिव गैस, ठीक है, Noble Gas भी इसको बोलते हैं, ठीक है, इसको हम लोग Noble Gas भी बोलते हैं, N O B L E, noble gas भी बोलते हैं। कौन कौन सा होता है, तो helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ununoctium. याद करने का तरीका हीना, नेहा और करीना जीते रहे, ठीक है, ये याद करने का तरीका हो गया। अच्छा, अब बात आती है कि भैया अनस्टेबल में, है ना, अनस्टेबल की बात आती है तो यहाँ पे देखो लिख देते हैं यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, इससे भी पहले देख लो कि टोटल जो एलिमेंट की संख्या है वो एक सौ अठारह से अधिक है। टोटल जो एलिमेंट की जो संख्या है वो एक सौ अठारह से अधिक है, ठीक है। और जैसे यहाँ पे हमने एलिमेंट को क्लासिफाई किया कि भैया एलिमेंट दो तरह के होते हैं, स्टेबल, ठीक है, स्टेबल और स्टेबल तो हमने आपको बता रखा है। दूसरा क्या चाहिए, अनस्टेबल, ठीक है। अब देखिए अनस्टेबल में भी तीन तरह के आपको मिलेंगे, एक मिलेगा आपको मेटल, ठीक है, एक क्या मिलेगा मेटल, दूसरा मिलेगा नॉन मेटल, ठीक है, दूसरा क्या मिलेगा नॉन मेटल, तीसरा मिलेगा आपको मेटलॉइड्स। याद रखिएगा तीसरा क्या मिलेगा, मेटलॉइड्स, ठीक है ना। अब इनके बारे में मेटल, नॉन मेटल, मेटलॉइड्स के बारे में एक अलग चैप्टर ही दिया गया है टेंथ में, ठीक है, तो उस समय ही हम लोग डिस्कस करेंगे। तो याद रखिएगा Elements कितने होते हैं, तो एक सौ अठारह से अधिक है, ठीक है। दो तरह के होते हैं, स्टेबल, दूसरा अनस्टेबल, और अनस्टेबल में यहाँ पे मेटल है, नॉन मेटल है और मेटलॉइड्स, ठीक है ना, मेटल है, नॉन मेटल है और क्या चाहिए, मेटलॉइड्स, ठीक है। और यहाँ पे थोड़ा और जान लो आप यहाँ पे, ठीक है, कि जैसे मेटल है, यहाँ पे मेटल तीन तरह के होते हैं, ठीक है। एक होता है आपका एस ब्लॉक मेटल, है ना, एक होता है एस ब्लॉक मेटल, फिर होता है आपका डी ब्लॉक मेटल, ठीक है, फिर होता है आपका एफ ब्लॉक मेटल, ठीक है। फिर एस ब्लॉक मेटल में भी दो मिल जाएंगे आपको, एक होता है अल्कली, ठीक है, एक होता है अल्कली मेटल, दूसरा हो जाता है आपका एल्केलिन अर्थ मेटल, ठीक है। एफ ब्लॉक में भी दो मिल जाएंगे आपको, एक होता है लेथनोइड्स, ठीक है, एक मिल जाएगा आपको लेथनोइड्स, दूसरा हो जाता है एसिथनोइड्स, ठीक है। चलिए इनको हम थोड़ा आपको Periodic Table के थ्रू दिखाते हैं, ठीक है, ऐसे थोड़ा आपको कंफ्यूजन हो जाएगा समझने में, हम आपको थोड़ा फ्रेश करके दिखाते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है, एक Periodic Table लिया गया है, ठीक है, यहाँ पे एक क्या किया गया है, एक Periodic Table लिया गया है, ठीक है। अब आपके मन में प्रश्न आ जाएगा कि भैया Periodic Table क्या होता है, है ना। अब आपके मन में ये प्रश्न आ जाएगा कि भैया Periodic Table क्या होता है, ठीक है। तो देखिए जैसे यहाँ पे हमने आपको बताया कि भैया एलिमेंट की संख्या एक सौ अठारह से अधिक है, एलिमेंट की जो संख्या है वो एक सौ अठारह से अधिक है, ठीक है। ये जो Elements हैं आपके ये एक सौ अठारह से क्या है, अधिक है।
ठीक है। अब इन Elements को प्रॉपर स्टडी करने के लिए इन Elements को प्रॉपर स्टडी करने के लिए इनको एक टेबल में अरेंज करा गया है और वो जो टेबल है उस टेबल को बोलते हैं Periodic Table. याद रखिएगा Periodic Table क्या होता है, तो हम लोग सिंपल तरीके से डिफाइन कर सकते हैं कि भैया all the known elements are arranged in rectangular table. जितने भी नोन Elements हैं उनको एक रेक्टेंगुलर टेबल में अरेंज किया गया है, ठीक है। उनको हम लोग क्या बोलते हैं, उनको बोलते हैं Periodic Table, ठीक है। अब देखिए ये एक चैप्टर ही है आपका, ये क्लास टेंथ में आपको एक चैप्टर ही पढ़ना है Periodic Table, ठीक है। तो देखिए आपको ये कंप्लीट एक चैप्टर ही दिया गया है, ठीक है। तो Periodic Table सिंपल याद कर लीजिए कि जितने भी Elements हैं उनको क्या किया गया है, आपको उनको जो है एक टेबल में अरेंज किया गया है, ठीक है। और वो जो टेबल है उस टेबल को बोलते हैं Periodic Table, ठीक है। और ये जो पूरा Periodic Table है इसको चार पार्ट में डिवाइड किया गया है, ठीक है। ये देखिए ये वाला जो होता है ना, ये वाला, इसको बोलते हैं एफ ब्लॉक, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, एफ ब्लॉक। और ये पूरा आपके मेटल्स है, एफ ब्लॉक जो है ना पूरा मेटल्स है, ठीक है। ये देखिए ये होता है आपका यहां से यहां तक, ये वाला जो होता है ना यहां से यहां तक आपका, इसको बोलते हैं डी ब्लॉक, ठीक है। याद रखिएगा इसको क्या बोलते हैं, डी ब्लॉक। और डी ब्लॉक में सारे आपके क्या मिलेंगे, मेटल्स मिलेंगे, ठीक है। डी ब्लॉक में सारे आपको क्या मिलेंगे, मेटल्स मिलेंगे। आ रही बात समझ में। और ये देखिए ये है आपका एस ब्लॉक, ठीक है। ये जो है आपका एस ब्लॉक मेटल है, ठीक है, जिसमें ये जो है आपका अल, अल्कली है, ये आपका एल्कलिन अर्थ मेटल है, ठीक है। और एफ ब्लॉक में आपको दो मिलेंगे आपको, ये देखिए ये लेथेनॉइड्स है और ये क्या है आपका एसिटोनॉइड्स, ठीक है। ये है आपका लेथेनॉइड्स और ये है आपका एसिटोनॉइड्स। और ये जो यहां से यहां तक जो ब्लॉक दिख रहा है आपको, ये होता है पी ब्लॉक, ठीक है। ये जो होता है इसको बोलते हैं पी ब्लॉक, ठीक है। तो याद रखिएगा कि Periodic Table क्या होता है, तो जितने भी नॉन Elements हैं उनको एक रेक्टेंगुलर टेबल में अरेंज करके रखा गया है और वो जो रेक्टेंगुलर टेबल होता है, ठीक है, उस रेक्टेंगुलर टेबल को हम लोग क्या बोलते हैं, उस रेक्टेंगुलर टेबल को हम लोग बोलते हैं भैया Periodic Table. और जो पूरा Periodic Table है इसको चार पार्ट में डिवाइड किया गया है, ठीक है। और हर एक पार्ट को बोलते हैं ब्लॉक, ठीक है। हर एक पार्ट को क्या बोलते हैं, ब्लॉक। पहला होता है एस ब्लॉक, तो एस ब्लॉक में भी आपको मेटल्स मिलेंगे, एस ब्लॉक में भी आपको क्या मिलेगा, मेटल्स मिलेगा, ठीक है। इसको छोड़ के, केवल हाइड्रोजन को छोड़ के। और ये पूरा एफ ब्लॉक, यहाँ भी आपको मेटल्स मिलेंगे, ठीक है। और ये जो पूरा आपका ये है डी ब्लॉक, यहाँ भी आपको मेटल्स मिलेंगे। और पी ब्लॉक में मेनली आपको नॉन मेटल मिलेगा, है ना। पी ब्लॉक में आपको नॉन मेटल मिलेगा और मेटलोइड्स मिलेंगे, ठीक है। पी ब्लॉक में आपको नॉन मेटल मिलेगा और आपको मेटलॉइड्स मिलेंगे, ठीक है। यहां तक क्लियर हो गया अच्छे तरीके से ना। चलिए एलिमेंट का आइडिया लग गया होगा कि भैया एलिमेंट क्या होते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा एलिमेंट दो तरह के होते हैं, स्टेबल, अनस्टेबल। स्टेबल बता रखा है, अनस्टेबल में मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड्स, ठीक है। ये भी हमने आपको बता दिया। और मेटल हमने आपको दिखा भी दिया, एस ब्लॉक, डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक, ठीक है। एस ब्लॉक में दो दो, अल्कैलिन, अल्कैलिन अर्थ मेटल, और एफ ब्लॉक में लैथेनिड्स और एसिटिलिड्स। चलिए ये तो बात हो गई किसकी, Elements की, है ना। ये बात हो गई किसकी, Elements की, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे Pure Substance में हमने एलिमेंट को डिस्कस कर लिया है ना। अब किसकी बारी आती है, तो अब बारी आती है कंपाउंड की, है ना। अब बारी किसकी आती है, तो अब बारी आती है कंपाउंड की, ठीक है। तो चलिए थोड़ा कंपाउंड डिस्कस कर लिया जाए। और उम्मीद है आपको यहाँ तक जो जो हमने आपको बताया सारी बातें आपको समझ आई होंगी, ठीक है। और मेरी कोशिश यही है कि हम आपको छोटी से छोटी बात समझाएं, फिर भी जैसे हमने आपको बताया कि जहां भी आपको समस्या है आप बताइएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग क्या डिस्कस कर लेते हैं, कंपाउंड, ठीक है। अब किसकी बारी आई, अब बारी आई भैया कंपाउंड की, ठीक है ना। तो चलिए थोड़ा कंपाउंड, तो सिंपल तरीके से देखा जाए कि भैया जब भी दो या दो से अधिक एलिमेंट, फिर से जब भी दो या दो से अधिक एलिमेंट मिलेंगे, <clears throat> जब भी दो या दो से अधिक एलिमेंट मिलेंगे एक फिक्स्ड प्रोपोर्शन में मिलेंगे, है ना, एक फिक्स्ड प्रोपोर्शन में मिलेंगे तो क्या बन जाएगा, बन जाएगा कंपाउंड, ठीक है। क्या बन जाएगा, तो बन जाएगा कंपाउंड। फिर से कंपाउंड क्या होता है, तो एक Pure Substance होता है। क्या होता है कंपाउंड, तो एक Pure Substance होता है, ठीक है, जिसमें जिसमें दो या दो से अधिक एलिमेंट्स, दो या दो से अधिक एलिमेंट्स क्या होते हैं, मिले होते हैं, लेकिन एक फिक्स्ड प्रोपोर्शन में, है कि नहीं, फिक्स्ड प्रोपोर्शन में। और जो एलिमेंट्स होते हैं वो केमिकली बॉन्डेड होते हैं, ठीक है। वो जो एलिमेंट्स होते हैं वो केमिकली क्या होते हैं, बॉन्डेड होते हैं। अब केमिकली बॉन्डेड कैसे होते हैं, बॉन्ड क्या होता है, ठीक है, वो सब हम लोग अगले क्लास में डिस्कस करेंगे कि भैया बॉन्ड क्या होता है, ठीक है, आयनिक बॉन्ड क्या होता है, आयंस कैसे बनते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड की प्रॉपर्टीज क्या होती है, आयनिक बॉन्ड की प्रॉपर्टीज क्या होती है, ठीक है, ये सब हम लोग अगले क्लास में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलिए फिलहाल याद कर लीजिए कंपाउंड। कंपाउंड क्या होता है, तो जब भी दो या दो से अधिक एलिमेंट्स मिलेंगे एक फिक्स्ड रेशियो में मिलेंगे तो कंपाउंड बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, ये मान लीजिए कि क्या है आपका एक कंपाउंड है, तो यहाँ पे देखिए ये तीन मॉलिक्यूल से मिलकर बना हुआ, एक दो और ये तीन, ठीक है ना, यहाँ पे तीन है, तीन से मिलके बना हुआ है ये, ठीक है। अब ये देखिए ये दोनों क्या है, सेम है, ये दोनों क्या है आपका सेम है, और ये क्या है, डिफरेंट है, ठीक है। अब इनके बीच में ये दोनों आपस में क्या है, जुड़े हुए हैं, है ना, ये दोनों क्या है, आपस में जुड़े हुए हैं। तो दोनों जो है, दोनों के बीच में एक फोर्स लग रहा है, दोनों जो है एक फोर्स से आपस में जुड़े हुए हैं, और वो जो फोर्स है, ठीक है भैया, वो जो फोर्स है उस फोर्स को बोलते हैं केमिकल बॉन्ड। याद रखिएगा, जिस फोर्स से एटम्स कंबाइन होते हैं, ठीक है, या मॉलिक्यूल्स कंबाइन होते हैं, उस फोर्स को बोलते हैं केमिकल बॉन्ड, ठीक है। अब केमिकल बॉन्ड जैसे हमने आपको बताया कि हम लोग अगले क्लास में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो ये तो बात हुई किसकी, कंपाउंड की, है ना। अब यहाँ पे देख लो कुछ, ये क्या हो गया आपका N A C L हो गया, है ना, ये क्या हो गया N A C L हो गया, ये वाटर हो गया, ठीक है, तो ये वाटर हो गया, ये N A C L हो गया, ठीक है। ये देखो ये शुगर हो गया आपका, है ना, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, ठीक है, ये क्या हो गया, शुगर हो गया आपका, ठीक है। तो ये सब किसके एग्जाम्पल्स हो गए, ये कंपाउंड के एग्जाम्पल्स हो गए। तो कंपाउंड याद रखिएगा क्या होता है कंपाउंड, तो जब भी दो या दो से अधिक एलिमेंट्स मिलेंगे, फिर से जब भी दो या दो से अधिक एलिमेंट्स आपको मिलेंगे, ठीक है, एक डेफिनेट रेशियो में मिलेंगे, तो क्या बनेगा, कंपाउंड बन जाएगा, ठीक है। और केमिक जो एलिमेंट्स मिलेंगे वो केमिकली बॉन्डेड होते हैं, ठीक है, वो क्या होते हैं, वो केमिकली बॉन्डेड होते हैं, ठीक है। और जिस फोर्स जुड़े होते हैं, ठीक है, ये देखिए ये दोनों है, ये है और ये है, ये दोनों जुड़ा है कि नहीं जुड़ा है, तो दोनों के बीच में क्या है, एक कुछ ना कुछ फोर्स होगा ना, तो वो फोर्स कौन सा है, वो है केमिकल बॉन्ड, ठीक है। तो केमिकल बॉन्ड यानी सिंपल समझ लो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, एक लाइन में what is chemical bond, तो केमिकल बॉन्ड का मतलब है भैया फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है।
चलिए ये तो हो गई बात। अब बात करते हैं कि कंपाउंड कितने तरह के होते हैं, ठीक है। कंपाउंड क्या होता है वो हमने समझ लिया, किस प्रकार से बनता है वो भी हमने समझ लिया, ठीक है। तो देखिए कंपाउंड जो होते हैं, ठीक है, कंपाउंड जो होते हैं मेनली दो तरह के होते हैं, याद रखिएगा कंपाउंड्स मेनली दो तरह के होते हैं, ठीक है। अच्छा कौन कौन सा, तो एक होता है आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड, याद रखिएगा कंपाउंड्स मेनली दो तरह के होते हैं, ठीक है। एक होता है कौन सा आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, ठीक है। अच्छा दूसरा कौन सा होता है, तो याद रखिएगा दूसरा होता है आपका इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स, ठीक है। अच्छा ये जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स है, ठीक है, इसको भी तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, ठीक है। एक है आपका एसिड, ठीक है, दूसरा होता है आपका बेस, ठीक है, तीसरा होता है आपका सॉल्ट, ठीक है। तो इनऑर्गेनिक कंपाउंड को भी तीन पार्ट में, थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, ठीक है ना। अच्छा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री यानी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। और आपके चैप्टर का नाम क्या है, कार्बन एंड इट्स कंपाउंड, ठीक है। और आप बुक में देखोगे तो आपका चैप्टर टू या चैप्टर थ्री में आपको एसिड, बेस और सॉल्ट के बारे में भी पढ़ना है, ठीक है। यानी आपको दोनों के बारे में डिस्कस करना है, यानी आपको ऑर्गेनिक कंपाउंड के बारे में भी डिस्कस करना है और आपको इनऑर्गेनिक कंपाउंड के बारे में भी डिस्कस करना है, ठीक है। तो याद रखिए कंपाउंड दो तरह के होते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड, दूसरा इनऑर्गेनिक कंपाउंड, ठीक है। और इनऑर्गेनिक कंपाउंड तीन तरह के होते हैं, एसिड, बेस और सॉल्ट, ठीक है। अच्छा और ये आपको पता होगा जो सॉल्ट होते हैं ये पांच तरह के होते हैं, ठीक है। जो सॉल्ट होते हैं ये पांच तरह के टोटल सॉल्ट होते हैं। एक होता है आपका एसिडिक सॉल्ट, ठीक है, दूसरा होता है आपका बेसिक सॉल्ट, ठीक है, तीसरा होता है आपका न्यूट्रल सॉल्ट, ठीक है, फिर होता है आपका डबल सॉल्ट, ठीक है, फिर होता है मिक्स्ड सॉल्ट, ठीक है। तो ये सब हम लोग एसिड के बारे में, बेस के बारे में, ठीक है, हम लोग डिस्कस करेंगे जब हम लोग चैप्टर पढ़ेंगे, यानी जब हम लोग एसिड बेस सॉल्ट जब डिस्कस करेंगे तो उस समय हम लोग डिटेल में इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। फिलहाल आप याद कर लो, क्या याद कर लो कि कंपाउंड क्या होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा कंपाउंड एक Pure Substance होता है और कब बनता है, तो जब भी दो या दो से अधिक एलिमेंट एक फिक्स रेशियो में मिलते हैं तो क्या बनता है, कंपाउंड बनता है, ठीक है। और जिस फोर्स से, यानी उनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है उनको हम लोग क्या बोलते हैं, केमिकल बॉन्ड बोलते हैं, ठीक है। और जैसे हमने आपको बताया कि केमिकल बॉन्ड के बारे में हम लोग अगले क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए ये तो हो गई बात कंपाउंड की, भैया कंपाउंड क्या होता है, ठीक है। और ये भी हमने डिस्कस कर लिया कि भाई दो तरह के होते हैं, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक, ठीक है। चलिए ये सब तो बात होगी, है ना। तो देखिए अभी तक हमने क्या क्या कर लिया, अभी तक हमने मैटर को क्लासिफाई करा था और मैटर को हमने फिजिकली और केमिकली दोनों क्लासिफाई किया था।
ठीक है। और हमने मेनली केमिकल क्लासिफिकेशन पर फोकस किया और केमिकल क्लासिफिकेशन में हमने Pure Substance के बारे में डिस्कस कर लिया, ठीक है। हमने बेसिक जान लिया कि भैया कंपाउंड के बारे में थोड़ा जान लिया और हमने थोड़ा बहुत Elements के बारे में जान लिया, ठीक है। और आपने अगर ध्यान से समझा होगा, नोटिस किया होगा, तो क्लास टेंथ के केमिस्ट्री में केवल केवल आपको Pure Substance के बारे में ही पढ़ना है, यानी आपको कंप्लीट Elements के बारे में पढ़ना है, ठीक है, कंप्लीट आपको कंपाउंड्स के बारे में ही पढ़ना है, ठीक है। तो आप ध्यान से बोल सकते हो, आप सिंपल तरीके से बोल सकते हो, ठीक है, क्या कि भैया क्लास टेंथ का जो केमिस्ट्री है वो Pure Substance की केमिस्ट्री है, ठीक है, यानी क्लास टेंथ की जो केमिस्ट्री है वो स्टडी ऑफ प्योर सब्सटेंसेज है, ठीक है। चलिए ये तो हो गई बात किसकी, Pure Substance की, यानी एलिमेंट भी हमने समझ लिया, कंपाउंड भी हमने समझ लिया, है ना। हमने आपको Periodic Table का हल्का सा दिखा दिया कि Periodic Table क्या होता है, ठीक है, और ये सब हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। Periodic Table का एक चैप्टर ही है, ठीक है। और ये जो आपको हमने बताया एसिड बेस सॉल्ट, इसका भी एक अलग चैप्टर है, ऑर्गेनिक कंपाउंड इसका भी एक अलग चैप्टर ही है, ठीक है। चलिए ये सब तो हो गई बात, है ना। अब थोड़ा क्या, अब थोड़ा इम्प्योर सब्सटेंसेस, ठीक है, इम्प्योर सब्सटेंसेस यानी Mixture, यानी what mixture. अब थोड़ा Mixture के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जैसे हमने आपको बताया कि भाई Mixture दो तरह के होते हैं, होमोजेनस और हेट्रोजेनस, ठीक है। अब थोड़ा Mixture के बारे में जान लेते हैं, ठीक है, थोड़ा सा Mixture के बारे में जान लेते हैं। एंड Mixture के साथ साथ Mixture के साथ साथ हम लोग थोड़ा बहुत जो है ना, ठीक है, थोड़ा बहुत सॉलिड के बारे में जान लेते हैं, लिक्विड के बारे में जान लेते हैं और गैस के बारे में भी जान लेते हैं, ठीक है। चलिए थोड़ा सा जान लेते हैं किसके बारे में। सबसे पहले Mixture डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। Mixture डिस्कस कर लेंगे तो हमारा केमिकल क्लासिफिकेशन जो है ये कंप्लीट हो जाएगा, <clears throat> ठीक है। चलिए अभी देखिए, अब Mixture डिस्कस करने से पहले थोड़ा हम आपको Atom के बारे में याद दिलाना चाहेंगे, ठीक है, Atom, ठीक है। अब देखिए Atom क्या होता है, ठीक है, आपको पता भी होगा भैया Atom, ठीक है। तो Atom क्या होता है, तो atom is the smallest particle that take part in the chemical reaction, ठीक है। सिंपल तरीके से अगर देखा जाए तो ये Atom क्या होता है, सबसे छोटा पार्टिकल होता है जो Chemical Reaction में पार्टिसिपेट करता है, ठीक है। लेकिन हमने आपको Chemical Reaction अभी तक बताया नहीं है, ठीक है, तो हो सकता है कि आपको ये समझ ना आए, ठीक है। तो आप इसको ऐसे समझो, ठीक है, आप इसको ऐसे समझो कि भैया हर एक चीज क्या है, Matter है, हर एक चीज क्या है, Matter है। तो Matter जो होता है, हर एक चीज जो होता है, हर एक चीज Matter है। तो Matter जो होता है, ठीक है, वो छोटे छोटे पार्टिकल से मिलके बना होता है और वो जो छोटा पार्टिकल होता है that particle is called atom, ठीक है। तो आप सिंपल तरीके से बोल सकते हो क्या भैया कि atom is the building block of matter. Simple सी बात है, Atom क्या होता है, तो atom is the building block of matter. आप सिंपल तरीके से ये डेफिनेशन दे सकते हो, ठीक है। What is atom, तो atom is the building block of किसका, Matter.
ठीक है ना, क्लियर हो गया ना। अभी देखिए और थोड़ा Atom के बारे में जान लेते हैं, है ना, थोड़ा सा और Atom के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। आप इसको ऐसे भी बोल सकते हो कि भैया एक पार्टिकल होता है एलिमेंट में, या हम लोग ऐसे बोल सकते हैं कि स्मॉलेस्ट यूनिट होता है किसका, एलिमेंट का, ठीक है, स्मॉलेस्ट यूनिट होता है किसका, एलिमेंट का। थोड़ा और जान लेते हैं किसके बारे में, Atom के बारे में, ठीक है। तो देखिए ये जो Atom है आपका, ठीक है, ये जो Atom है ये एटमोज वर्ड से आया हुआ है, ठीक है, याद रखिएगा Atom जो है ये एटमोज वर्ड से आया हुआ है, ठीक है। अच्छा, Atom जो है एटमोज के साथ साथ एटोमियो वर्ड से भी आया हुआ है, ये भी कहा जाता है, ठीक है। यानी इसकी जो एटिमोलॉजी है वो क्या है, एटमोज है और एटोमियो है। अच्छा, दोनों का मतलब क्या है, तो दोनों का मतलब भैया अनकट, ठीक है, जिसको हम लोग स्प्लिट नहीं कर सकते, मतलब है इसका, ठीक है। तो याद रखिएगा Atom, ठीक है, क्या होता है, तो सबसे पहले atom is the building block of matter, ठीक है, या स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ एलिमेंट, या आप ऐसे बोल सकते हो कि भैया Atom जो होता है, ठीक है, Atom जो होता है is the smallest particle that take part in chemical reaction, ठीक है। आप उसको डिफरेंट डिफरेंट तरीकों से एक्सप्लेन कर सकते हो Atom को। और यहाँ पे Atom है कि भैया Atom जो है वो एटमोज वर्ड से आया हुआ है या एटोमियो वर्ड से आया हुआ है, और इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है अनकट, है ना। और ये जो नाम है आपका, यानी Atom का जो नाम है, ये नाम किसने दिया था, तो नाम जो है डेमोक्रिटस ने दिया था, है ना। ये जो नाम है आपका, ये नाम किसने दिया था, तो ये नाम आपका डेमोक्रिटस ने सजेस्ट किया था, ठीक है। अच्छा, Atom के बारे में सबसे पहले किसने बताया था, तो ये भी हमने आपको बता रखा है, ठीक है। Atom के बारे में सबसे पहले महर्षि कनाड ने, ठीक है, महर्षि कन्नड़ ने सबसे पहले, ठीक है, महर्षि कन्नड़ ने सबसे पहले बताया था किसके बारे में, Atom के बारे में, है ना। और Atom को हम लोग क्या बोलते हैं, परमाणु भी बोलते हैं, है ना। Atom को हम लोग क्या बोलते हैं, परमाणु भी बोलते हैं, ठीक है। अब Atom की जरूरत पड़ेगी आपको, Atom की जरूरत क्यों पड़ेगी, क्योंकि हम लोग आयंस हमको सीखना पड़ेगा, है ना, हमको आयंस को जानना पड़ेगा, ठीक है। आयंस के लिए आपको Atom जानना जरूरी होगा, ठीक है। अब आयंस हम लोग अगले क्लास में डिस्कस करेंगे, क्योंकि जब तक आप Atom नहीं जानोगे आप आयंस नहीं जान पाओगे, जब तक आप आयंस नहीं जान पाओगे, है ना, तो आप आयनिक कंपाउंड नहीं जान पाओगे कि भाई आयनिक कंपाउंड्स कैसे बनते हैं। और जब तक आप आयनिक कंपाउंड्स नहीं जान पाओगे तो आप तब तक आप कंपाउंड्स को नहीं समझ पाओगे, है ना। और आपको पूरा पढ़ना ही क्या है, Elements और कंपाउंड्स के बारे में ही पढ़ना है, यानी आपको क्लास टेंथ की केमिस्ट्री में कंप्लीट Pure Substance के बारे में ही पढ़ना है, ठीक है। तो याद रखिएगा Atom क्या होता है, तो atom is the building block of matter या smallest unit of an element. किस वर्ड से आया हुआ है, तो एटमोज और एटोमियो वर्ड से आया हुआ है, ठीक है। और ये नाम किसने सजेस्ट किया था, तो डेमोक्रिटस ने ये नाम सजेस्ट किया था, ठीक है। और Atom को सबसे पहले किसने इंट्रोड्यूस किया था, तो महर्षि कन्नड़ ने इंट्रोड्यूस किया था। कब किया था, तो चार सौ बीसी में किया था, है ना। चार सौ बीसी में इन्होंने क्या किया था, सजेस्ट किया, सॉरी इंट्रोड्यूस किया था, है ना। और उस समय क्या कहा जाता था, Atom को कहा जाता था परमाणु, ठीक है, परमाणु। आज भी हम लोग एटम बम यानी परमाणु बम बोलते हैं, ठीक है, तो ये किसकी बात हो गई, ये हो गई बात Atom की, ठीक है। और एक पॉइंट और छोटा सा पॉइंट जान लो, सबसे पहली थ्योरी कौन सी आई थी, तो सबसे पहली थ्योरी थी डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी, है ना, ये आपने पढ़ा होगा। सबसे पहली जो Atom पर बेस्ड जो सबसे पहली थ्योरी थी वो कौन सी थी, तो डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी, यानी जॉन डाल्टन ने सबसे पहली थ्योरी दिया था Atom पर, है ना। और कब दिया था, तो अठारह सौ आठ में दिया था, है ना, अठारह सौ आठ में इन्होंने सबसे पहली थ्योरी दी थी, ठीक है। और ये सबसे पहली वेरीफाइड थ्योरी थी, ठीक है। चलिए ये सब तो हो गई बात Atom की, थोड़े बहुत हमने जान लिया। अच्छा, अब थोड़ा जान लेते हैं मॉलिक्यूल्स के बारे में, है ना। तो सिंपल तरीके से समझो, ठीक है, जब भी आप एटम्स कंबाइन करोगे, है ना, जब भी आप क्या करोगे, एटम्स कंबाइन करोगे, ठीक है, तो क्या बनेगा, मॉलिक्यूल बन जाएगा, ठीक है। तो सिंपल तरीके से कहा जाए कि भैया व्हेनेवर एटम्स कंबाइन, जब भी एटम्स क्या होंगे, कंबाइन होंगे, ठीक है, जब भी क्या होंगे, एटम्स कंबाइन होंगे तो क्या बन जाएगा आपका, बन जाएगा मॉलिक्यूल। सिंपल सा है, जब भी एटम्स होंगे कंबाइन क्या बन जाएगा, मॉलिक्यूल बन जाएगा, है ना। और मॉलिक्यूल के बारे में, ठीक है, मॉलिक्यूल को हम लोग हिंदी में बोलते हैं अणु, याद रखिएगा, मॉलिक्यूल को हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं, अणु। और मॉलिक्यूल्स के बारे में, ठीक है, सबसे पहले महर्षि पडुकट्टम ने सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था। महर्षि कट्टम, ठीक है, पडुकट्टम ने सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था कि भैया Atom जो है, Atom को हम लोग कंबाइन कर सकते हैं और कंबाइन करके क्या मिलेगा, मॉलिक्यूल बनेगा, ठीक है, मॉलिक्यूल बन जाएगा, ठीक है। चलिए ये तो हो गई बात मॉलिक्यूल की। तो मॉलिक्यूल याद रखिएगा कि भैया क्या चाहिए, combination of two or more atoms, ठीक है। देखिए यहाँ पे हम थोड़ा इरेज कर देते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, पढ़िए एक बार क्या लिखा हुआ है भैया, तो combination of two or more atoms, ठीक है, या whenever two or more atoms combine, जब भी दो या दो से अधिक Atom क्या होंगे, कंबाइन होंगे, ठीक है, कंबाइन होंगे तो कंबाइन होंगे तो क्या क्या बन जाएगा, मॉलिक्यूल बन जाएगा, है ना। अब ऐसे तो कंबाइन होगा नहीं ना, उनके बीच में क्या होगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा, यानी बॉन्ड होगा उनके बीच में, ठीक है। और वो कौन सा बॉन्ड होता है वो हमने जैसे बताया कि हम लोग अगले क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। फिलहाल आप बॉन्ड को मतलब, बॉन्ड का मतलब समझ लो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है, सिंपल आप बॉन्ड का मतलब समझ लो कि फोर्स ऑफ what, attraction, ठीक है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है। और बॉन्ड क्या होता है, ठीक है, ये तो हो गया, लेकिन किस प्रकार से बनते हैं, आयनिक बॉन्ड क्या होता है, कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है, ये सब हम लोग अगले क्लास में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलिए ये तो हो गई बात, ठीक है। और अब हम लोग क्या करते हैं, Mixture पे थोड़ा काम कर लेते हैं, ठीक है, Mixture पर थोड़ा काम कर लेते हैं, Mixture को थोड़ा समझ लेते हैं, ठीक है। मॉलिक्यूल्स आपको समझ आ गया होगा, ठीक है, मॉलिक्यूल्स आपको अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा क्या होता है मॉलिक्यूल। तो फिर से एक बार, whenever two or more atoms combine, ठीक है, whenever two or more atoms combine then क्या बन जाएगा, मॉलिक्यूल बन जाएगा, है ना।
एटम्स का कॉम्बिनेशन, ठीक है, एटम्स का जो कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूल्स बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, एक दो पॉइंट और थोड़ा देख लो आप यहाँ पे, जैसे O हो गया तो O क्या हो गया, Atom हो गया। अच्छा, ये हो गया O two, तो O two क्या हो गया, मॉलिक्यूल हो गया, है ना। O two क्या हो गया, मॉलिक्यूल हो गया। P क्या हो गया, फॉस्फोरस हो गया, है ना, यानी सिंगल अगर मिल गया आपको तो ये Atom हो गया। पी फोर मिल गया तो ये क्या हो गया, मॉलिक्यूल हो गया, है ना। पी फोर मिल गया तो वो क्या हो गया, मॉलिक्यूल हो गया। आ रही बात समझ। S हो गया तो सल्फर Atom हो गया। एस एट लग गया तो ये क्या हो गया, मॉलिक्यूल हो गया, ठीक है। तो आपको आइडिया लग गया होगा, मॉलिक्यूल यानी कॉम्बिनेशन ऑफ Atom, ठीक है, कॉम्बिनेशन ऑफ क्या चाहिए, Atom, ठीक है। और ये क्या हो गया, Atom हो गया। सिंगल हो गया तो बोलेंगे Atom है, एक से अधिक मिल गए तो क्या हो गया, मॉलिक्यूल हो गया। एकदम क्लियर हो गया ना। अच्छा, अब यहाँ पे देखो कितने Atom कंबाइन हुए हैं, है ना, तो उसको बोलते हैं एटोमिसिटी। याद रखिएगा कितने एटम्स कंबाइन हुए हैं मॉलिक्यूल में, ठीक है, किसी भी मॉलिक्यूल में, फिर से किसी भी मॉलिक्यूल्स में कितने एटम्स कंबाइन हुए हैं, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं एटोमिसिटी, ठीक है। यहाँ पे हम लिख देते हैं शॉर्ट में कि एटोमिसिटी क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते हैं शॉर्ट में नंबर ऑफ एटम्स, ठीक है, number of atoms present in a molecule, ठीक है, number of atoms present in a molecule, किसी भी मॉलिक्यूल में कितने एटम्स प्रेजेंट है, ठीक है, किसी भी मॉलिक्यूल्स में कितने एटम्स क्या है, प्रेजेंट है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं एटोमिसिटी। जैसे इसका देखो, इसकी एटोमिसिटी कितनी हो जाएगी, इसकी एटोमिसिटी हो जाएगी एट। क्यों? क्योंकि उसमें आठ एटम्स क्या है, कंबाइन है। इसकी एटोमिसिटी कितनी हो जाएगी, दो। इसकी एटोमिसिटी कितनी हो जाएगी, चार, है ना। तो ये आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए कि भैया एटोमिसिटी क्या होता है, ठीक है। Atom क्लियर हो गया, ठीक है। तो Atom यानी सबसे छोटा जो पार्टिकल्स होता है उसको बोलते हैं Atom, ठीक है। अभी हम लोग Atom को भी क्लासिफाई कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन हम लोग उतना डिटेल नहीं जाएंगे, ठीक है। फिलहाल आप समझ लो कि Atom यानी smallest particle of element, smallest particle of element या बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ मैटर, ठीक है। Atom हो गया। मॉलिक्यूल यानी जब भी एटम्स कंबाइन होगा तो मॉलिक्यूल, और कितना मॉलिक्यूल कंबाइन है उसको बोलते हैं एटोमिसिटी। चलिए अब आते हैं Mixture पर, ठीक है। अब किस पर बात करते हैं, अब हम लोग बात करते हैं Mixture पर, ठीक है। देखिए नाम से क्लियर है Mixture, है ना, नाम से क्लियर है क्या चीज, Mixture, ठीक है। तो Mixture क्या होता है, सिंपल तरीके से समझो तो एक ऐसा सबस्टेंस, ठीक है, Mixture का मतलब क्या होता है, तो एक ऐसा सबस्टेंस जिसमें दो या दो से अधिक, फिर से Mixture क्या होता है, एक ऐसा सबस्टेंस होता है that contain two or more different pure substances, एक ऐसा एक ऐसा सबस्टेंस होता है जिसमें दो या दो से अधिक प्योर सबस्टेंसेस क्या होते हैं, मिले होते हैं, लेकिन मिले होते हैं, नॉर्मली मिले होते हैं, केमिकली बॉन्डेड नहीं होते हैं, केमिकली बॉन्डेड नहीं होते हैं, ठीक है। तो उस तरह का जो उस तरह का जो सबस्टेंस होता है, ठीक है, उस तरह का जो सबस्टेंस होता है, उस तरह के सबस्टेंस को क्या बोलते हैं, Mixture. फिर से फिर से एक बार, तो क्या होता है भैया Mixture, तो एक सबस्टेंस होता है जिसमें दो या दो से अधिक जिसमें दो या दो से अधिक डिफरेंट प्योर सबस्टेंसेस क्या होते हैं, मिले होते हैं, दो या दो से अधिक डिफरेंट प्योर सब्सटेंसेस मिले होते हैं, ठीक है, लेकिन केमिकली कंबाइंड नहीं होते हैं, केमिकली कंबाइंड नहीं होते हैं, ठीक है। तो उस तरह के जो सब्सटेंसेज होते हैं, उस तरह के सब्सटेंसेज को क्या बोलते हैं हम लोग, बोलते हैं Mixture. जैसे ये देखिए सब्जी यहाँ पे है, ठीक है, ये बनी हुई सब्जी है, तो ये क्लियर क्या हो गया, ये आपका एक Mixture हो गया, ठीक है, ये क्या हो गया, आपका एक Mixture हो गया, ठीक है। जैसे ये देखिए, ये भी एक तरह से क्या हो गया आपका, ये दोनों ये दोनों क्या हो गया, एक तरह से Mixture हो गया, है ना। तो Mixture सिंपल सी बात है, ठीक है, Mixture यानी दो डिफरेंट, दो या दो से अधिक डिफरेंट प्योर सब्सटेंसेस का जो कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है, लेकिन केमिकली बॉन्डेड नहीं होना चाहिए, ध्यान दीजिएगा, केमिकली कंबाइंड नहीं होना चाहिए। चलिए ये तो हो गई बात किसकी, Mixture की, है ना। और आपको जैसे हमने बताया <clears throat> कि भैया Mixture दो तरह के होते हैं, ठीक है, यहाँ पे हमने आपको बता रखा है, यहाँ पे देखिए भैया, यहाँ पे आ जाइए, देखिए यहाँ पे हमने आपको बता रखा है कि भैया Mixture दो तरह के होते हैं, कौन कौन सा, तो एक होता है होमोजेनस Mixture और एक होता है हेट्रोजेनस क्या चीज, Mixture, ठीक है। चलिए थोड़ा होमोजेनस के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, थोड़ा हेट्रोजेनस के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। और ये एक पॉइंट देख लीजिए कि जो Mixture के जो कंपोनेंट्स होते हैं, ठीक है, इनको हम लोग क्या कर सकते हैं, फिजिकल मेथड से सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है। इनको हम लोग आसानी से, अब बताइए, अब इन दोनों को आप आराम से क्या कर सकते हो, सेपरेट कर सकते हो, ठीक है। अब ये वाला जो था इसको आप आराम से क्या कर सकते हो, सेपरेट कर सकते हो, ठीक है। तो सिंपल सा लॉजिक है कि Mixture के जो कंपोनेंट्स होते हैं उनको हम लोग सिंपल फिजिकल मेथड से सेपरेट कर सकते हैं। और फिजिकल मेथड का मतलब क्या है, जैसे फिल्ट्रेशन हो गया, इवोपरेशन हो गया, डिस्टिलेशन हो गया, ठीक है। तो ये सब क्या हो गया आपके, ये सब आपके फिजिकल मेथड हो गए, ठीक है। तो उम्मीद है आपको Mixture का भी आइडिया लग गया होगा कि भाई Mixture क्या होता है, ठीक है ना। अभी चलिए, अभी थोड़ा क्या डिस्कस कर लिया जाए, अब डिस्कस कर लिया जाए कि भाई होमोजेनस Mixture क्या होता है, हेट्रोजेनस Mixture क्या होता है, ठीक है। अब देखिए होमोजेनस Mixture यानी सिंपल आप समझ लो सॉल्यूशन, ठीक है। होमोजेनस Mixture यानी सिंपली आप क्या समझ लो, सॉल्यूशन, ठीक है। देखिए ये हो गया आपका एलोय, ठीक है, ये क्या हो गया आपका एलोय, ठीक है। एलोय भी एक होमोजेनस Mixture है और ये मान लीजिए आपका हो गया एक सॉल्यूशन, ठीक है। और सॉल्यूशन हमने आपको ऑलरेडी अच्छे तरीके से बता रखा है, ठीक है। सॉल्यूशन में हमने आपको कंप्लीट डिटेल सॉल्यूशन बता रखा है, एक बार आपने चेक कर लेना है, ठीक है। तो होमोजेनस सॉल्यूशन Mixture, ठीक है, होमोजेनस Mixture या सॉल्यूशन एक ही चीज है। तो होमोजेनस Mixture का मतलब क्या होता है कि भैया एक ऐसा Mixture है ना, एक ऐसा Mixture, ठीक है, जिसका जो कंपोजिशन हो वो यूनिफॉर्म हो, जिसका जो कंपोजिशन हो वो क्या हो, यूनिफॉर्म हो, ठीक है। या आप ऐसे बोलो कि एक ऐसा Mixture, एक ऐसा Mixture, ठीक है, जिसके कंपोनेंट्स को, ठीक है, जिसके कंपोनेंट्स को हम लोग खुली आंखों से आइडेंटिफाई नहीं कर सकते, ठीक है, are not identify identifiable, ठीक है। मतलब उसको हम लोग भाई उसमें क्या मिला हुआ है, ठीक है, उसमें क्या मिला हुआ है उसको हम लोग खुली आंखों से, मतलब ऐसे हम लोग नॉर्मली बता नहीं सकते, ठीक है। अब जैसे ये देखिए, अब ये एलोय है, अब ये किस किस चीज से मिलके बना हुआ है ये आप नहीं बता सकते, ठीक है। ये जो है आपका सॉल्यूशन है, ठीक।
समझ लीजिए कि वो क्या है आपका होमोजेनस, ठीक है। और एग्जांपल याद रखिएगा, तो सिंपल क्या भैया होमोजेनस Mixture का मतलब क्या हुआ कि भैया जिसका जो कंपोजिशन है, ठीक है, जो कंपोजिशन है अगर वो कंपोजिशन यूनिफॉर्म होगा, ठीक है, अगर कंपोजिशन यूनिफॉर्म होगा तो समझ लीजिए कि वो क्या है आपका होमोजेनस, ठीक है। और एग्जांपल याद रखिएगा सॉल्यूशन और एक एलोय। सॉल्यूशन हमने बता रखा है आपको और एलोय भी हमने बता रखा है, ठीक है, लेकिन फिर भी हम लोग थोड़ा जान लेते हैं सॉल्यूशन को, ठीक है। तो सॉल्यूशन तो हमने समझ लिया कि भैया एक होमोजेनस Mixture है, ठीक है। सॉल्यूशन क्या है, तो एक होमोजेनस Mixture है, ठीक है, ये तो एक पॉइंट क्लियर हो गया, ठीक है, एक होमोजेनस Mixture है, ठीक है। अच्छा, सॉल्यूशन में दो चीजें होती है, एक होता है सॉल्यूट, दूसरा होता है सॉल्वेंट। तो जो आप घुलाते हो, ठीक है, जो आप घुलाते हो उसको क्या बोलते हैं, सॉल्यूट, सिंपल सा है। जो आप घुलाते हो उसको क्या बोलते हैं, सॉल्यूट। या जो अधिक मात्रा में, ठीक है, जो नॉट अधिक मात्रा, कम मात्रा में, ठीक है, जो कम मात्रा में प्रेजेंट होता है, ठीक है, जो कम मात्रा में प्रेजेंट होता है उसको क्या बोलते हैं, सॉल्यूट। फिर से सॉल्यूट क्या होता है, जो आप घुलाते हो, ठीक है, जो क्या करते हो आप घुलाते हो, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, सॉल्यूट बोलते हैं। और जिसमें घुलाते हो उसको बोलते हैं सॉल्वेंट, ठीक है, जिसमें घुलाते हो उसको क्या बोलते हैं, सॉल्वेंट, ठीक है। तो ये हो गया सॉल्यूट आपका, और इसमें आप घुला रहे हो तो ये क्या हो गया, सॉल्वेंट, ठीक है। और डिटेल के लिए हम सॉल्यूशन का लिंक आपको प्रोवाइड कर देंगे, आप उसको देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए सॉल्वेंट क्या होता है, तो जो ज्यादा मात्रा में अवेलेबल हो, ठीक है, या सिंपल तरीके से जिसमें आप सॉल्यूट को घुला रहे हो, ठीक है, जिसमें आप सॉल्यूट को घुला रहे हो, ठीक है, उसको क्या बोलेंगे, सॉल्वेंट, ठीक है। यहाँ पे पढ़ लो, the substance in which the solute is dissolve, ठीक है, जो घुला रहे हो वो सॉल्यूट, ठीक है, तो ये घुला रहे हो आप, तो ये क्या हो गया आपका सॉल्यूट हो गया। जो घुला रहे हो वो सॉल्यूट, जिसमें घुला रहे हो वो सॉल्वेंट, है ना, जिसमें घुला रहे हो वो क्या चीज, सॉल्वेंट। जो कम मात्रा में है, ठीक है, लेस अमाउंट में है, वो क्या हो गया, सॉल्यूट, ठीक है। जो ज्यादा मात्रा में है, ठीक है, मोर अमाउंट में है, तो वो क्या हो गया भैया, वो हो गया सॉल्वेंट, ठीक है। और दोनों को मिला के जो बन जाएगा, ठीक है, दोनों मिलके, ठीक है, तो वो क्या बन जाएगा, सॉल्यूशन बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं सिंपल तरीके से कि सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट, ठीक है, सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट क्या बन जाएगा, तो सॉल्यूशन बन जाएगा, ठीक है, सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट सॉल्यूशन बन जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया क्या चीज, होमोजेनस Mixture, ठीक है, ये हो गया हमारा क्या चीज, होमोजेनस Mixture. Mixture समझ आ गया भाई, Mixture क्या होता है। फिर से एक बार, तो जब भी दो या दो से अधिक प्योर सब्सटेंसेस को हम लोग सिंपली मिला देंगे, ठीक है, मतलब जो प्योर सब्सटेंसेस है अगर वो केमिकली कंबाइन नहीं है, सिंपली हमने अगर उसको मिला दिया तो वो क्या हो गया, Mixture हो गया, ठीक है। दो तरह के होते हैं, होमोजेनस, हेट्रोजेनस। होमोजेनस में क्या होता है, अगर यूनिफॉर्म कंपोजिशन होगा, या आप ऐसे समझो कि जो उसके कंपोनेंट्स हैं, अगर उस कंपोनेंट्स को आप आइडेंटिफाई नहीं कर सकते, ठीक है, तो वो क्या हो गया, होमोजेनस, ठीक है। और दो होते हैं, याद रखिएगा, सॉल्यूशन और एलोय। सॉल्यूशन में हमने देख लिया कि सॉल्यूट होता है, सॉल्वेंट होता है। सॉल्यूट यानी जो घुलाओगे वो सॉल्यूट, जिसमें घुलाओगे वो हो गया सॉल्वेंट, ठीक है। अब थोड़ा एलोय को देख लो, तो एलोय क्या होता है, तो सिंपल तरीके से आप बोल सकते हो कि भैया एक होमोजेनस Mixture है, है ना। एलोय क्या होता है, एक होमोजेनस Mixture होता है, पहला पॉइंट है कि नहीं। एलोय क्या होता है, एक होमोजेनस Mixture होता है, ठीक है, ऑफ टू और मोर मेटल्स, ठीक है, ऑफ टू और मोर क्या चाहिए, मेटल, दो या दो से अधिक मेटल्स, ठीक है। अच्छा, नॉन मेटल भी चलता है, ठीक है, कभी कभी जो है आपका नॉन मेटल का भी उपयोग करा जाता है, ठीक है। तो ये भी एक तरह से क्या है आपका होमोजेनस Mixture है, जो एलोय है आपका, ठीक है, ये क्या है आपका एक होमोजेनस Mixture है, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने आपको एक डायग्राम दिखाया था, ठीक है, तो ये क्या है आपका एलोय है, अभी किसी से बना हुआ है, ठीक है। अभी इसका मतलब ये जो है आपका जो एलोय है, ठीक है, ये किसी से बना हुआ है, इसको आप इजीली नहीं बता सकते, ठीक है। तो ये क्या हो गया, यानी इसका जो कंपोजिशन है वो यूनिफॉर्म है, ठीक है। तो हम लोग बोलेंगे कि भैया ये कौन सा सॉल्यूशन है, ये है आपका होमोजेनस सॉल्यूशन, ठीक है, ये है आपका होमोजेनस सॉल्यूशन, ठीक है। अच्छा, कुछ याद कर लो, जैसे स्टील है, ठीक है, ये स्टील हो गया आपका, तो स्टील किससे बना होता है, आयरन और कार्बन से बना होता है, ठीक है। तो ये देखो आयरन यहाँ पे मेटल हो गया और ये क्या हो गया, नॉन मेटल हो गया, ठीक है। तो मेटल और नॉन मेटल भी हो सकता है, या दो या दो से अधिक मेटल भी हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख लो एग्जाम्पल लिखो हो गया, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे देखो ब्रोंज हो गया, तो ब्रोंज, कॉपर, टीन और जिंक, इसमें सारे के सारे क्या है, मेटल है। तो कॉपर, जिंक और टीन मिलके क्या बन जाएगा, ब्रोंज बन जाएगा। तो ब्रोंज क्या हो गया, एक एलोय हो गया। ब्रोंज क्या हो गया, तो एक एलोय हो गया, ठीक है। यहाँ पे देखिए स्टर्लिंग सिल्वर, ठीक है, ये कब बनता है, तो सिल्वर और कॉपर मिलाओगे तो क्या बन जाएगा, स्टर्लिंग सिल्वर बन जाएगा। और ये सारे क्या है आपके, सारे एलोय है, सारे क्या है, एलोय है। तो एलोय का सिंपल सा डेफिनेशन है कि भैया एक होमोजेनस Mixture होता है ऑफ वन और मोर मेटल, लेकिन आपको नॉन मेटल भी बोलना पड़ेगा, ठीक है, आपको यहाँ पे नॉन मेटल भी बोलना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि कुछ ऐसे एलोय हैं जिनमें नॉन मेटल का भी प्रयोग किया जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे हमने आपको दिखाया स्टील, ठीक है। तो ये हो गई बात किसकी, एलोय की। यानी अभी तक हमने क्या कर लिया, होमोजेनस Mixture कवर कर लिया है ना, हमने जो है होमोजेनस Mixture कवर कर लिया, ठीक है। चलिए अब किसकी बारी आती है, अब बारी आती है हेट्रोजेनस Mixture की, है ना। अब बारी आती है किसकी, हेट्रोजेनस Mixture की। चलिए अब हेट्रोजेनस समझा जाए कि भैया हेट्रोजेनस Mixture क्या होता है, ठीक है। तो नाम से क्लियर है कि जिसको आप, ठीक है, जिसको आप आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हो, यानी एक ऐसा Mixture, ठीक है, या सिंपल समझो मैकेनिकल Mixture, ठीक है। मैकेनिकल आपने क्या करा हुआ है, उसको खुद से मिलाया हुआ है, ठीक है, आपने उसको क्या करा हुआ है, खुद से मिलाया हुआ है, ठीक है।
या आप ऐसे बोलो कि एक ऐसा Mixture जिसके कंपोनेंट्स को हम लोग इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है, तो उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे भैया वो मैकेनिकल Mixture, ठीक है। यहाँ पे देखिए हेट्रोजेनस Mixture को हमने यहाँ पे क्या लिखा था, मैकेनिकल Mixture, ठीक है, मैकेनिकल Mixture, ठीक है। तो आप सिंपल कुछ भी उठाओ मिला दो, ठीक है, कुछ भी उठाओ और क्या कर दो, मिला दो, तो वो क्या कहलाएगा, वो हेट्रोजेनस Mixture कहलाएगा, ठीक है। वो क्या कहलाएगा, वो हेट्रोजेनस Mixture कहलाएगा, ठीक है। पढ़ लो एक बार इसको कि भाई एक ऐसा सबस्टेंस जिसमें डिफरेंट कंपोनेंट्स are identifiable, जिसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, जो डिफरेंट सबस्टेंस हैं उसको हम लोग क्या कर सकते हैं आसानी से, ठीक है, आसानी से हम लोग क्या कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब देखिए ये वाला सबस्टेंस है, ये भी सबस्टेंस है, ये भी सबस्टेंस है, इसमें आप क्या कर सकते हो, आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हो कि भैया इसमें क्या है क्या नहीं है, है ना। आप इजीली क्या कर सकते हो, आइडेंटिफाई कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आप इजीली आइडेंटिफाई कर पा रहे हो, ठीक है, या आप उसको ऐसे बोलो कि अगर नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन है, है ना, अगर नॉन यूनिफॉर्म, ठीक है, सबसे आसान यही है, आप बोल दो कि भैया अगर नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन है, ठीक है, नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन है, ठीक है, तो समझ लीजिए कि वो क्या है आपका, वो हेट्रोजेनस है। अगर यूनिफॉर्म कंपोजिशन है तो होमोजेनस है, ठीक है, नाम से क्लियर है। देखो होमो का मतलब सेम और हेट्रो का मतलब क्या चाहिए, डिफरेंट, ठीक है। इसको आप जो है नाम से भी समझ सकते हो। देखो हेट्रो का मतलब क्या चाहिए, डिफरेंट, है ना, हेट्रो का मतलब यहाँ पे क्या हो गया, डिफरेंट हो गया, ठीक है। जेनस, जेनस का मतलब होता है क्या चीज, मेकर, ठीक है, जेनस का मतलब क्या होता है, मेकर, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो होमोजेनस वर्ड हुआ, जो हेट्रोजेनस वर्ड हुआ, ये सेल्फ डिफाइंड टर्म है, ठीक है। चलिए ये तो हो गई बात किसकी, ये बात हो गई होमोजेनस की और हेट्रोजेनस की, ठीक है। और कुछ एग्जांपल्स देख लो, जैसे यहाँ पे एक पिज्जा का एग्जांपल लिया गया है, ये एक बिस्किट का एग्जांपल यहाँ पे लिया गया है, ठीक है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि भाई ये हम लोग जो है ना हमने खुद से मिलाया हुआ है, ठीक है। That is why जो है हेट्रोजेनस Mixture को, ठीक है, हेट्रोजेनस Mixture को मैकेनिकल Mixture भी कहा जाता है, याद रखिएगा, हेट्रोजेनस Mixture को मैकेनिकल, ठीक है, मैकेनिकल Mixture भी कहा जाता है। किसको, किसको भैया, तो हेट्रोजेनस Mixture को, याद रखिएगा, हेट्रोजेनस Mixture को, ठीक है ना। यहां तक क्लियर हो गया ना। तो हम लोग बोल सकते हैं ऐसे भी, क्या बोल सकते हैं कि भैया एक ऐसा सबस्टेंस जिसमें पार्टिकल्स जो होते हैं not uniformly scattered, ठीक है, not uniformly क्या चाहिए, स्कैटर्ड, ठीक।